मैं आज के इस कारिक्रम में जो उपस्थित हैं उन सभी का आभार व्यक्त करता हूँ विशेश रूप से हमारी राज्य प्रभारी बहन पुश्पांजली जी का हमारे मंडल प्रभारी श्री तरून भाई का और हमारे इस पतंजली योग समीती के संड़क्षक श्री राम सिंग जी का विशेश आभार व्यक्त करता हूँ श्री विवेक नरायन जी का जो यहां के महापोर है श्री रादारमन दास जी का विशेश आभारी हूँ आर्पी शर्मा, राजेश भाई, राजीब भाई, शुश्री पार्थार्थी बहन, श्री राम प्रकाश जी और श्री मती सुमन अगरवाल सबका अभार व्यक्त करता हूँ जिनोंने इस कारिकरम के आयोजन, सहियोजन में भूमी का निभाई है और मुझे आपके सामने प्रस्तुत होने का मौका दिया है इसके अलावा भी जिनका नाम नहीं ले पाया, ऐसे सभी कारिकरता भारस वाजमान के पदादिकारी, पतंजली पीट के पदादिकारी जिनोंने इस आयोजन में प्रत्म नगर में आया हूँ, मुझे बहुत आनंद की अनुभूती है और आनंद की अनुभूती का सबसे बड़ा कारण यह है कि हमारे देश के जो आजादी की लड़ाई के प्रत्म पंक्ती के शहीदों में जिनकी गिंती होती है महरानी जहासी लक्षुए बाई उनकी करम भूमी पर मैं आया हूँ इसका मुझे बहुत आनंद है और आते ही मुझे एक सुखत समाचार आपके महापोर जी का मिला कि यहाँ एक जोती जलाने का काम पिछले वर्ष शुरू हुआ है उनकी समाधी पर हमारे प्रथम स्वाधीनिता संग्राम के एक सो पचास वर्ष पूरे हुए पिछले साल उस निमत्त से यहाँ पर जोती जलाने का काम जो अखंड जोती है वो प्रजुलित करने का काम हुआ है यह बहुत आनंद और सुख की बात है इस देश के शहीदों की जहां समाधियां है वहां पर सभी जगे ऐसा होना ही चाहिए यह तो एक सामन निसी बात है लेकिन हम आजदी के 62 साल के बाद कुछ-कुछ शहीदों को याद कर पाएं और यह काम कर पाएं तो यह हम अपने ही पाप को कुछ कम करेंगे ऐसा मुझे लगता है कि यह तो काम 1947 में ही होना चाहिए आजदी मिलते ही यह काम होना चाहिए क्योंकि जिन्होंने आजदी दिलाई है अगर उनके प्रतिहम सम्मान नहीं कर सकते क्रतक गिता ग्यापित नहीं कर सकते तो हम से जादा क्रतगन और कौन हो सकता है तो यह आनंद का समाचार मुझे मिला इसके लिए मैं महापौर जी को बधाई देता हूँ उनकी पूरी टीम को बधाई देता हूँ जिनोंने ये काम करने में सक्रिय सहयोग दिया होगा भारत स्वाविमान नाम का एक अभ्यान शुरू हुआ है पिछले जनवरी पांच से 2009 में ये अभ्यान संपून भारत देश में शुरू हुआ है परमपूजिनिये स्वामी रामदेव जी इसके अध्यक्ष है आचारे बालकरशन जी इसके महामंत्री है मुझे परमपूजिनिये स्वामे जी ने राष्ट्रिय सचिव की जिम्मेदारी दे रखी है इसके अलावा इस अभ्यान में 680 जिलों के जिला प्रभारी है कि जनवरी 2010 तक इस अभ्यान में लगबग 11 लाख लोग पूरे देश में सक्रिय सहबागी हो जाएंगे और अगले वर्ष से परमपूजिनिये स्वामी जी खुद एक एक जिले के प्रभास पर निकलने की तैयारी में है तो हमारा नुमान है कि स्वामी जी का जो जिल्लेओं का प्रभास होगा और अगर वो दो साल चल गया तो सारे देश के करीब पांच करूर लोग इस अभ्यान से प्रत्यक्ष रूप से जुड़ जाएंगे उसके बाद हम कुछ काम करना चाहते है एक बार हमारा संगठन खड़ा हो जाए हमारी शक्ती हो जाए तो हम कुछ काम करना चाहते हैं और वो काम क्या करना चाहते हैं अगर एक वाक्य मैं कहूं तो शहीदों के अधूरे सपनों को हम पूरा करना चाहते हैं इसी के लिए हमने ये भारत स्वाविमान अभयान बनाया है हमारे देश के क्रांतिवीरों के हमारे देश के शहीदों के हमारे देश के महापुरुशों के जो सपने है भारत के बारे में ऐसा भारत होना चाहिए ऐसा भारत होना चाहिए वही हम पूरा करना चाहते हैं होना तो ये चाहिए था कि ये सारे सपने सारे आदर्श जो करांतिकारियों ने देखे शहीदों ने देखे वो आजादी मिलते ही पूरे होते लेकिन नहीं हो पाए है उसके कुछ गंभीर कारण है उन कारणों की जाँच पड़ताल करके उनका कोई समाधान निकालने के प्रेयास में हम सब लोग हैं मुझे ये कहते हुए बहुत अफसोस है बहुत दुख है कि हमारे देश की आज़ादी बहुत कीमती है बहुत मूल लिवान है हमारी आज़ादी का मूले हमारी आज़ादी की कीमत अगर आप जानना चाहें तो दो तीन जानकारियों से आप उसको अंदाजा लगा सकते हैं पहली जानकारिये कि महरानी जहासी लक्ष्मी भाई का जो बलिदान हुआ बगत सिंग, उदम सिंग, चंदरशेखर जैसे करांतिकारियों के जो बलिदान हुए नाना सहब, पेशवा, तातिया, टोपे के जो बलिदान हुए ऐसे बलिदान हमारे देश में 7,32,780 हुए एक दो बलिदान के बाद आज़ादी नहीं आई अंग्रेजी सरकार के जो रिकॉर्ड्स हैं, अंग्रेजी सरकार के जो दस्तावेज हैं और जो दस्तावेज ब्रिटिश पार्लिमेंट में रखे हुए हैं जो अभी तक भारत भी नहीं लाए गए हैं क्योंकि भारत सरकार को उसमें कोई रुची नहीं है लाने में कोई रस नहीं है मुझे तो ये भी कहते हुए बहुत अफसोस होता है कि भारत के जिन करांतिकारियों को लंदन में फांसी दी गई थी उनके death certificate और death warrant अभी तक भारत नहीं पहुँचे है आज़ादी के 62 साल में 63 साल शुरू हो चुका है जिन शहीदों को लंदन में फांसी दी गई ऐसे बहुत शहीद है लंदन की जेलों में उनके death warrant पड़े हुए है death certificate पड़े हुए है कई शहीदों की अस्थियां वहां जेलों में रखे हुए है वो अभी तक हमारे देश में नहीं आई है ये हमारे देश के आज़ादी के बाद के जो नेता हैं शाशक है उनका असली परिचे देने के लिए काफी है कि वो कैसे व्यक्ति है तो जो काम शहीदों के आज़ादी के सपने के साथ जुड़ा हुआ है वो काम अधूरा है वो हमें पूरा करना है इसी के लिए बारत स्वाविमान अभियान बना है हमारे शहीदों की जो शहादत है मैंने बताया 732,780 करांतिकारी इस देश की आज़ादी के लिए अंग्रेजों की गोलियों के शिकार हुए या फांसी पे चड़ा दिये गए ये संख्या उन करांतिकारीयों की है इसके अलावा अंग्रेजों ने हमारे देश के साधरन नागरिकों के उपर जो अत्याचार किये और उन में जो लोग मारे गए मैं उनको भी किसी करांतिकारी से कम नहीं मानता वो संख्या साड़े चार करोड है साड़े चार करोड एक ही उधारन से बताता हूँ आप ग्वालियर में रहते हैं ग्वालियर के नजदीक में एक बड़ा नगर है उसका नाम है कानपूर कानपूर के पास एक छोटा सा इस्थान है बिठूर बिठूर वो इस्थान है जहां 1857 का प्रथम स्वादीनता संग्राम तैयारी करने के लिए बैठके हुई है नाना साब पेशवा, तांतिया टोपे, जहांसी रानी लक्ष्वी बाई, नाना फड़नवीस इन करांतिकारियों ने मिलकर जो योजनाएं बनाई सबसे पहले वो बिठूर से बनी और अंग्रेजों को बिठूर आँख में चुपता था तो अंग्रेजों ने उस बिठूर के ऊपर क्या अत्याचार किये, उसकी एक ही बानगी देता हूँ कि एक कुछ अंग्रेज अधिकारियों ने बिठूर पर हमला किया था ये 1857 के बाद की घटना है उस समय बिठूर में 24,000 लोग रहते थे 24,000 लोगों को अंग्रेजों ने मौत के घाट उतार दिया तीन महिने के बच्चे से लेकर 90 साल के बुजर्ग किसी को नहीं छोड़ा था अंग्रेज़ और जिन लोगों को अंग्रेजों ने मार डाला उनको बाद में नीम के पेड़ों से पीपल के पेड़ों से बरगत के पेड़ों से फांसी लटका कर छोड़ दिया था ताकि आने जाने वाले लोग देखें और उनमें दहशत पैदा हो आतंक पैदा हो कि अंग्रेजी सरकार का विरूद करने का अंजाम क्या होता है अब बिठूर जैसे नगर में 24,000 लोगों की शहादत होई है आज़ादी के लिए अंदाजा लगा सकते हैं बिठूर जैसे भारत में साड़े तीन सो नगर थे जिनोंने अंग्रेजों के खिलाफ बगावत की थी और अंग्रेजों ने पूरी ताकत से उनको कुचल दिया था अत्याचार की सारी सीमाएं उन्होंने तोड़े थी तो लगबग साड़े चार करोड भरतवाशी इस तरह से अंग्रेजों के अत्याचार का शिकार होके शहीद हुए उनकी शहादत को भी नमन है जिन करांतिकारियों को अंग्रेजों ने फांसी पर चड़ाया उनको तो हम नमन करते ही है जिन करांतिकारियों को अत्याचारों से मार डाला अंग्रेजों ने प्रतीवी हम अपने मन में शरदा भाव रखते हैं नमन प्रस्तुत करते हैं दुनिया में बहुत सारे देश गुलाम हुए हैं अलग अलग समय पर अफरीका गुलाम हुआ अंग्रेजों का साड़े चार सो साल के लिए अफरीका में एक छोटा सा देश है वो अलजीरिया गु अफरीका के बहुत सारे देश गुलाम हुए अलग अलग समय पर जापान गुलाम हुआ है अंग्रेजों का चीन कुछ दिनों तक अंग्रेजों का गुलाम रहा है दुनिया में ऐसे पचास देश हैं जो अलग अलग समय पर गुलाम हुए हैं लेकिन इन पचासों देशों क अफरीका इतिहास जानने के बाद जो महतु की बात पता चलती है वो ये कि किसी भी देश की आज़ादी के लिए इतनी कुर्बानिया नहीं हुई है इतनी शहादत नहीं हुई है जो अंग्रेजों के खिलाफ भारत में हुई है किसी भी देश में हुई है अफरीका की आज़ा इमेपिया, सूमालिया, इन सब भारत अकेला देश है, दुनिया के 50 देशों जहां की आजदी क्या है उसकी कोई सूची अभी तक भारत सरकार ने तयार नहीं किये ये तो अंग्रेजी सरकार के जो रिकॉर्ड्स हैं दस्तावेज हैं जो ब्रिटिश पारलेमेंट हाउस ओफ कॉमेंस में पढ़े हैं उन में से निकाल कर लाई गई छोटी छोटी बाते हैं जिससे हमको पत चलता है तो बहुत कीमती है आज़ादी बहुत बड़ी कीमत हमने चुकाई है इस देश की आज़ादी इस देश की आज़ादी की कीमत क्या है अगर आप जानना चाहें तो उन शहीदों के महापुरुशों के करांतिकारियों के परिवारों से पूछे जिनोंने कुछ न कु नहां पर एक ही परिवार, चाफेकर परिवार के तीन नौजवानों को फासी हुई थी। एक ही परिवार में तीन बेटे थे तीनों फासी पर चड़ गए। चाफेकर बंदों के परिवार में जाकर आप पूछेंगे तो वो बताएंगे आज़ादी की कीमत क्या है। कीमत क्या है हमारे जैसे लोगों ने कम से कम मैं अपनी बात कह सकता हूँ जिनों ने कुछ नहीं खोया इस तेश की आजादी के लड़ाई में जिनों ने कुछ नहीं खोया इस तेश के स्वाधिनता संग्राम में उनको आजादी की वास्तविक कीमत का अंदाज़ा नहीं है क्योंकि दिल में उतना दर्द होना चाहिए जजबा होना चाहिए उसको समझने का बहुत कीमती है ये आज़ादी जो भी आई है लेकिन दुख उससे भी बड़ा ये है कि ये जो आज़ादी आई वो शहीदों के सपनों के अनुरूप नहीं आई हमारे करांतिकारियों के जो सपने थे उसके अनुरूप ये आज़ादी तो नहीं है सबसे बड़ा सपना ये था कि आज़ादी के पहले भारत जितना बड़ा था आजादी के बाद भी भारत उतना ही बड़ा होना चाहिए भोगौलिक रूप से माने भारत की सीमाएं जहां तक लगती थी आजादी के पहले आजादी के बाद के भारत की सीमाएं भी उतनी ही होनी चाहिए थी आपको मालूम है आजादी के पहले का भारत अफगानिस्तान तक फैला हुआ था आजादी के पहले का भारत इस समय के भारत से बहुत बड़ा भारत था लेकिन आजादी मिलते ही भारत के टुकड़े हुए और इस देश की आजादी खंडित हो गई हमारे किसी भी शहीद ने ये सपने में नहीं सोचा था कि आजादी मिलते ही देश का खंड-खंड बटवारा होगा देश को तोड़ना पड़ेगा मुझे वो दिन याद आपको कराना है 1905 में अंग्रेजों ने इस देश में एक बहुत बड़ा खेल खेला था अंग्रेजों का एक अधिकारी इस देश में हुआ करता था उसका नाम था करजन करजन ने बंगाल का बटवारा कर दिया था उस जमाने का जो बंगाल था वो आज के जमाने से बहुत बड़ा था अभी का हमारा जो पश्चिम बंगाल है वो पूरा का पूरा अभी का हमारा जो बिहार है अभी का हमारा जो उडीसा है जारखंड है इतना बड़ा इलाका था बंगाल का और भारत के ऊपर के जो छोटे छोटे साथ प्रदेश हैं आसाम, नागलेंड, मिजोरम, मनीपूर, तृपुरा वगएरा वगएरा इनको मिलाकर पूरा बंगाल था उस बंगाल को अंग्रेजों ने दो टुकडों में बाटा पूर्वी बंगाल और पश्मी बंगाल और ये बटवारा हिंदू और मुसल्मान के आधार पर हुआ, पूर्वी बंगाल अंग्रेजों ने मुसल्मानों को दे दिया, पश्मी बंगाल हिंदूओं को दे दिया, ये करजन नाम की एक अधिकारी ने 1905 में किया था, माने संप्रदाय के आधार पर भारत बटे, संप्रदाय के आधार पर इस देश के राज्यों का बटवारा हो, वो अंग्रेजों ने शुरू किया था 1905 से, लेकिन हमारे क्रांतिवीरों की ताकत, उनका पराक्रम, उनका होसला, उनकी दूर दरश्टी, वो इतनी काविले तारीफ है कि अंग्रेजों की इस चाल को उनोंने नाकाम क कर दिया था, जैसे अंग्रेजों ने 1905 में ये बटवारा किया हिंदू मुसल्मान के आधार पर, लाला लाजपत्राय, विपिन चंदरपाल, लोकमानि बाल गंगाधर तिलक, ऐसे हिंदुस्तान के सारे क्रांतिकारी एक साथ एक मंच पर इकठे हो गए, कहां लाला इक साथ इकठे हो गए, उत्तर, धख्शन, पूरप, पस्छिन, और अंग्रेजों के संपरदाय के आधार पर बतवारे का पूरी ताकत से विरोध किया। उनको पैसा मिला उस पैसे से उनको ताकत मिले तो इन करांतिकारियों का कहना था कि ये ताकत इनकी छीन लो इनका माल विक्वाना इस देश में बंद करा दो और अंग्रेजों को जब पैसे नहीं मिलेंगे इस देश भारत से, तो कमजोर पढ़ेंगे, कमजोर पढ़ेंगे, तब ये हमारी बात को मानेंगे, सुनेंगे सारे देश में स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ 1905 से 1911 छे साल में स्वदेशी आंदोलन में एक करोड़ 24 लाख से जादा कार्य करता एकठे हुए और ये उस समय के भारत की कहानी है जब भारत की कुल जनसंख्या मुश्किल से 22 करोड़ के आसपास थी और इन करांतिकारियों ने इन नौजवानों ने अंग्रेजी सरकार को ऐसा मजबूर किया कि 1911 में जाकर अंग्रेज सरकार को बंगाल का बटवारा वापस लेना पड़ा ये अंग्रेजों के इतिहास में पहली और आखरी घटना थी कि अंग्रेजों ने जब कोई काम किया कानून बना दिया Division of Bengal Act उस कानून को ब्रिटिश पार्लिमेंट में रद्द करना पड़ा और बंग्ल का बटवारा खतम करना पड़ा हिंदू और मुसल्मान के आधार पर देश को बाटने की जो साजिश उन्होंने की थी उसमें अंग्रेज पूरी तरह से असफल रहे और हमारे क्रांतिकारी सफल रहे सार ठक रहे मुझे अफसोस इस बात का है कि जिस बटवारे को हमने 1905 में खतम करा दिया हिंदू मुसल्मान के आधार पर जिस बंगाल को फिर से एक करा दिया इस देश के हिंदू मुसल्मानों ने मिलकर उसी देश का बटवारा 1947 में हम रोक नहीं पाए और वही बटवारा हिंदू और मुसल्मान के आधार पर फिर हुआ पहले बंगाल का हुआ था बाद में पूरे देश का हो गया आप पूछेंगे जी क्या कारण था क्या क्रांतिकारियों के जोश में कमी आई क्या उनका उत्सा खतम हो गया उनके पराक्रम में कोई कमी आई ऐसा क्या हो गया कि 1905 से 1911 में हम अंग्रेजों की चाल को नाकाम करें और 1947 में अंग्रेजों की वही चाल कामियाब हो जाए उसका एकी कारण था कि 1905 के जो क्रांतिकारी इस देश के लिए लड़ रहे थे उनके मन में सत्ता और सिंगहसन का कोई लोब नहीं था कोई लालच नहीं था उनको ना सत्ता चाहिए थी न सिंगहसन चाहिए था इस देश वो तो लड़ रहे थे किसी आदर्श की पूर्थी के लिए किसी उद्देश की पूर्थी के और आदर्श और उद्देश ये था कि भारत देश अखंड रहे ये तूटे नहीं किसी भी इस तर पर ये देश का बटवारा ना हो तो आदर्श और उद्देश जब उँचे होते हैं तो ईश्वर भी उसमें मदद करता है शायद ईश्वर ने हमारी मदद की शहीदों के आदर्श बहुत पवित्र थे बहुत उँचे थे और 1905 का बटवारा टालने में हम सफल रहे लेकिन 1947 तक आते आते इस देश में महापुरुशों के चहरे बदल चुके थे 1947 तक आते आते कई महापुरुशों के मन में सत्ता और कुर्सी और सिंगासन का लोब जग गया था कई महापुरुशों के मन में ये तैव हो गया था कि मुझे देश का प्रधान मंत्री बनना है या उसे देश का प्रधान मंत्री बनना है ये सत्ता और सिंगासन का लोब जब चढ़ा तो भारत के बटवारे को हम रोक न सके एक ही देश में दो-दो लोगों ने जब दावेदारी ठोक दी कि मैं भी प्रधानमंत्री हो सकता हूँ मैं भी प्रधानमंत्री हो सकता हूँ उस प्रधानमंत्री पद के लालच ने इस देश को बटवारा करा दिया अनिता 1947 में भी ये देश बटता नहीं ये देश तूटता नहीं खंड खंड रहता मने नहीं होता सत्तावन और सिंगासन का लालच आया 1947 में अपने अपने तरीके से लोगों ने दावेदारी प्रस्तुत की और वो दावेदारी इतनी खतरनाक थी कि अंग्रेजों को समझ में आ गया कि जिनके मन में ये लोब है अब उनको ही हम अपना इस्तेमाल करें कटपुतली की तरह से तो वो ही हमारे बटवारे को सुईकार करेंगे और वही हुआ इस देश दो लोगों की प्रधानमंत्री पद की दावेदारी ने दो लोगों की प्रधानमंत्री पद की जिद ने इस देश के दो टुकडे करा दे एक देश में दो प्रधान मंतरी हो नहीं सकते दो देश में दो प्रधान मंतरी हो सकते उस चक्कर में ये देश बटा नहीं तो बटता नहीं 1947 में भी नहीं बटता हमारे देश में यही हुआ जो गड़बडी का बीज डाल गया सूत्र पात कर गया 1947 के पहले के करांतिकारियों का सत्ता और सिंगहसन का लोब नहीं देश और आजादी के लिए सब कुछ कुर्बान ये सपना 1947 तक आते आते सत्ता और सिंगहसन महत्वपून हो जाए और अपने को कुर्बान कर देने की और अपने को बलिदान करने की बात पीछे हट जाए तो देश बटता है और वो बट गया और वहीं से खंडन शुरू हो गया इस देश के विभाजन के बीज बोए फिर विभाजन हो गया अंग्रेजों ने तो एक बहुत बड़ी चाल खेली थी कि भारत और पाकिस्तान का ही बटवारा ना हो भारत के एक एक राज्य का अलग अलग बटवारा हो जाए 565 रियासतें थी हर रियासत को अंग्रेजों ने अधिकार दे दिया था कि आप चाहो तो भारत में मिलो चाहो तो पाकिस्तान में जाओ चाहो तो सुतंत्र हो जाओ तो बहुत सारी रियासतें ये सपना देख रही थी कि हम तो अलग देश बनाएंगे जम्मू कश्मीर उसमें से एक था जूनागड उसमें से एक था भुपाल उसमें से एक रियासत थी हैदराबाद उसमें से एक रियासत थी ये तैयार नहीं थे भारत में मिलने के लिए इनका सपना था कि हम अलग राश्ट बनाएंगे ये तो भगवान ने उस समय पर सरदार बल्लब भाई पटेल को प्रस्तुत किया इस देश के लिए और उन्होंने 565 राजा महराजाओं को किसी तरह से डरा कर धमका कर पुछकार कर प्रेम करके महबद करके भारत में विले करने के लिए मंजूर करा लिया वरना अंग्रेज तो बहुत खतरना खेल खेल रहे थे भारत को छोड़ते समय भारत के 565 टुकड़े हो जाएं ये उन्होंने खेल खेला सरदार पटेल नहीं होते तो भारत आज ऐसा नहीं होता जैसा हम देख पा रहे हैं सरदार पटेल लेकिन भारत के पाकिस्तान बनने से नहीं रोक पाए क्योंकि वहाँ उनकी बहुत सारी चीज़ें चल नहीं पाएं पाकिस्तान भी नहीं बढ़ता अगर सारी कुछ सरदार पटेल की चली होती तो पाकिस्तान भी अलग नहीं होता अगर सब कुछ उनकी चली होती तो जहां तक उनकी चली और जहां तक उनकी सीमा थी करने की उन्होंने भारत के बहुत सारे हिस्सों को एक कर दिया लेकिन उसके बाद की कहानी बहुत दर्दनाक है इस देश की और वो कहानी ने हमको मजबूर किया है कि हम भारत स्वाविमान जैसा अभियान चलाए कहानी सीदी सी ये है कि आजादी आई हमारी सरकार बनी तो हमारी सरकार की प्राथमिक्ता क्या होनी चाहिए सीधी सीधी सी प्राथमिक्ता ये होनी चाहिए कि शहीदों ने जो कुर्बानी देकर आजादी लाई है उनके सपने क्या हैं उनको पूरा करने के लिए सरकार काम करे ये सबसे पहली प्राथमिकता होने चाहिए हमारे शहीदों के सपने क्या है छोटी छोटी से सपने हैं उनके बहुत बड़े नहीं है मैं कुछ शहीदों के बारे में आप से बात करना चाहता हूँ एक बड़े शहीद इस देश के अमर शहीद जिनको कहा जाता है भगत सिंग उन्होंने जेल में एक डाइरी लिखी अपने आप जानते हैं भगत सिंग को फांसी की सजा होई थी उनके दो आरोपों के आधार पर एक तो एक पुलिस अधिकारी सांडर्स को उन्होंने गोली से मार दिया था और दूसरा उन्होंने असेंबली में बम फेका था असेंबली माने हमारी आज की ये संसत जो चलती है दिल्ली में उस जमाने में इसको असेंबली कहा करते थे तो संसत में बम फेका था उस बम से कोई घायल नहीं हुआ था कोई मरा नहीं था बम में कोई छर्रे नहीं थे कोई गोला बारूद नहीं भरा हुआ था उसमें कुछ पर्चे भरे हुए थे कागज के और उन पर कुछ लिखा हुआ था क्या लिखा हुआ था ये लिखा हुआ था कि अंग्रेजों को भारत छोड़ देना चाहिए अंग्रेजों को भारत से चले जाना चाहिए ये लिखा हुआ था और दूसरी बात ये लख़ी हुई थी कि अंघ्रेजों के जाने के बाद इस देश में से अंघ्रेजियत को भी भारत छोड़ देना चहिए अंघ्रेजों को तो भारत छोड़ना ही है उस परचे में इतनी ज़ादा इस पश्टता से लिखा हुआ था कि अंग्रेजों को तो भारत छोड़ना ही है आज नहीं तो कल अगर आज अंग्रेज भारत से छोड़ते हैं तो उनकी कुछ इज़त बची रहेगी सारी दुनिया में नहीं तो कल हम उनसे भारत छोड़वा लेंगे तो सारी दुनिया उनको थूथू करेगे जब हम उनसे भारत छोड़वा लेंगे तो दुनिया में अंग्रेजों की बेज़ती और अपमान होगा और अग्रेज आज अगर खुद छोड़कर चले जाएंगे तो उनका सम्मान होगा सारी दुनिया में ये इसपष्ट रूप से उस परचे पर लिखा हुआ था किसने तयार किया था वो परचा हमारे देश के जो अमर शहीद भगत सिंग इनके एक सहयोगी थे मनमत नात गुपत उन्हों ने वो परचा तयार किया था और वो परचा क्या था हिंदुस्तानी सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसियेशन नाम का एक संगठन बना था उस संगठन का घोशना पत्र था इस संगठन की नीप पड़ी थी 1924 में बनारस में इसका पहला सम्मिलन हुआ था इस सम्मिलन की अध्यक्षता की थी पंडित राम प्रसाद बिस्मिल और चूंकि उन्होंने अध्यक्षता की थी तो उनको जीवन भर के लिए इस संगठन का अध्यक्ष बना दिया गया महासचिव इसके बने थे पंडित चंद्र शेकराजा कोशाध्यक्ष बने थे मन्मतनात गुप्त फिर इसके प्रचार प्रसार विभाग के मंत्री बने थे शचिंद्रनात लाहडी ऐसे करके क्रांतिकारियों ने ये संगठन खड़ा किया था इसका एक घोशना पत्र जारी हुआ था कि हम ये संगठन क्यों बना रहे हैं और उस घोशना पत्र का नाम दिया गया था दे रिवोल्यूशन मने करांति उसमें कुछ बिंदू तै किये गए थे और वो बिंदू शहीदों के सपनों को बताते हैं पहला बिंदू ये था कि अंग्रेज भारत छोड़े दूसरा विंदू था कि अंग्रेजों के साथ अंग्रेजियत भी भारत छोड़े अंग्रेजियत को उन्होंने व्याख्यायित किया था परिभाशित किया था कि अंग्रेजों के बनाई गए सारे के सारे कानून अंग्रेजों की बनाई गई सारी की सारी व्यवस्थाएं अंग्रेजों की बनाई गई सारी की सारी नीतियां अंग्रेजों का बनाई गया पूरा का पूरा तंत्र ये भी भारत से जाना चाहिए खाली अंग्रेज भारत छोड़ कर चले जाएं इतने से बात नहीं बनेगी अंग्रेजों की नीतियां अंग्रेजों के कानून अंग्रेजों के नियम अंग्रेजों की व्यवस्थाएं अंग्रेजों का सब कुछ जो तंत्र में समाहित है ये भी खतम होना चाहिए ये भी जाना चाहिए और आजादी के बाद भारत में स्वदेशी तंत्र आना चाहिए स्वराज जाना चाहिए, स्वतंत्र होना चाहिए स्वतंत्र शब्द पर जोर था उस गोशना पत्र में स्वतंत्र माने अपना तंत्र, स्वा माने अपना तंत्र माने व्यवस्था हमारी अपनी व्यवस्था होनी चाहिए हमारे अपने कानून होनी चाहिए ये सब कुछ रिवोल्यूशन में लिखा गया था और ये रिवोल्यूशन जारी हुआ 1924 में ये बहुत बड़ा गोशना पत्र है लेकिन इसका संक्षिप्त रूप शहीद आजम भगत सींग ने असेंबली में फेका था बम के साथ संक्षित रूप और उन्होंने कहा था कि इस कारी के लिए अगर हमको अपना बलिदान देना है कुर्बानी देना है तो भी हमें मनजूर है तो अंग्रेजी कानून अंग्रेजी व्यवस्था अंग्रेजी तंत्र सब खतम करना था ये हमारे देश के शहीदों का सपना था खाली अंग्रेजों को भगा देना है इतने से बात नहीं बनने वाली थी मात्मा गांदी ने तो आजादी के समय 1946 में ये बात कही थी बहुत इसपश्टता से किसी अंग्रेज पत्रकार ने जो लंदन से आया था गांदी जी का इंटर्व्यू लेने के लिए BBC का पत्रकार था उसने जब गांदी जी को ये पूछा कि आप क्या चाहते हैं तो उन्होंने इस पश्ट कहा कि अंग्रेज चाहें तो भारत में महमान बरके रह सकते हैं लेकिन हमें अंग्रेजियत को इस देश से विदा करना है अंग्रेज चाहें तो इस देश में रहें महमान बनके जब तक उनकी इक्षा हो हम उनके महमान बनकर इस देश में रहने पर कोई पाबंदी नहीं लगाएंगे लेकिन अंग्रेजों ने जो तंत्र बना दिया है इस देश में गुलामी का जो कानून बना दिये है वो तो हमें नहीं चाहिए एक मिनट के लिए भी उसे तो हम खतम करेंगे इस देश अब आप जानते हैं महात्मा गांदी का रास्ता था हिंसा वाला शहीद आजम भगत सिंग का रास्ता था हिंसा वाला दो अलग अलग रास्तों से चलने वाले करांतिकारी मैं इन दोनों को कैंची जैसा मानता हूं कैंची होती है ना उसमें दो फाले होते हैं दोनों ही काटते हैं एक हिंसा से और एक अहिंसा से ये दोनों ही तरह के करांतिकारी भारत की आजादी की कैची जैसे थे जो काटना चाहते थे इस पूरी गुलामी की बेडियों को एक अपने तरीके से, दूसरा अपने तरीके से, तरीके अलग थे, उद्देशे की था ये कितनी अद्वुत साम मिता है कि शहीद आजम भगत सिंग 1924 में रामपरसाद बिस्मिल 1924 में चंदरशेकर आजाद 1924 में जो बात कह रहे हैं गांदी जी उसी को कह रहे हैं 1946 में वो कह रहे हमें अंग्रेजियत नहीं चाहिए और 1924 में ये करांदी कारी कह रहे हैं हमें भी अंग्रेजियत नहीं चाहिए स्वतंत्रता चाहिए, स्वदेशी तंत्र चाहिए, स्वराज चाहिए इसका मतलब ये है कि अहिंसावादी करांदी कारी हो या हिंसावादी करांदी कारी हो सपने दोनों के एक ही थे हमारे देश में शहीद आजम भगत सिंग वाले रास्ते पे चलने वाले एक और महन करांतिकारी हुए सुभाश शंद्र बोस 1940 में जब उन्होंने भारत छोड़ा और उनके कुछ मित्रों ने उनसे पूछा कि आप भारत छोड़कर कहा जाना चाहते हैं तो उनके कहा कि मुझे कोई फौज बनानी है जो भारत पर राज कर रहे अंग्रेजों के ऊपर हमला करे और इस भारत को शसस्त करांती के रास्ते से आज़ाद करे इसके लिए मैं भारत छोड़ना चाहता हूँ तो उनके मित्र कहा करते थे कि मात्र इसलिए कि अंग्रेजों उपर हमला करें और अंग्रेज हार के चले जाए उन्हों का इतना ही नहीं है अंग्रेज चले जाए उस देश की विवस्था को बदलने का काम शुरू किया जाए इसके लिए मैं भारत छोड़ना चाहता है और छोड़ा उन्होंने भारत बनाई आजाद हिंद फौज और किया हमला अंग्रेजों के उपर और कुछ हद तक वो सफल और सार्थक भी हुए उसमे मैं आपके दिमाग में एक ही बाट डालना चाहता हूँ कि हिंसा वाले या अहिंसा वाले दोनों ही रास्ते पर चलने वाले करांतिकारियों के मन में एक बात इस पश्ट थी कि हमें वो भारत तो नहीं ही चाहिए जो अंग्रेजों ने अपने लिए बनाया हमें तो कुछ नया भारत चाहिए अब होना क्या चाहिए था आज़ादी मिली 15 अगस्त 1946 को 47 को माफ करिये 46 में हमारे देश में ये घोशना हो गई थी कि अंग्रेज चले जाएंगे और उसके बाद हमारी अंतरिम सरकार बन गई थी 17 सितंबर 1946 से इस देश में एक अंतरिम सरकार का गठन हो गया था और उसने कामकाज अपना समहल लिया था और अंग्रेजों की तयारी थी कि ये जो अंतरिम सरकार है इसी को सत्ता का हस्तांतरन करके वो जाएंगे तो 1946 में तैय हो गया अंग्रेज चले जाएंगे घोशना भी हो गई तो सरकारों को क्या करना चाहिए था कि सारे शहीदों के वो हिंसार वाले रास्ते के हो या अहिंसा वाले रास्ते के उनके सपनों को उनके आदर्शों को उनके घोशना पत्रों को एकटा करके सरकार को अपना नीती पत्र और घोशना पत्र जारी करना चाहिए था कि वही आज़ादी के बाद तो हम तो इनके सपनों का भारत बनाना चाहते हैं और उसी के लिए हमने ये आज़ादी पाई है लेकिन ऐसा नहीं हुआ शहीदों के विचारों को उनके घुष्णा पत्रों को उनकी नीतियों को उनके कारिक्रमों को सब दरकिनार कर दिया गया और भारत को एक ऐसे रास्ते पर डाल दिया गया जिस रास्ते पर जाने के लिए हमारे शहीद कभी भी तयार नहीं अब दर्द क्या है? इस देश का वो यह है कि हम भारतवासी हैं आज भी विदेशी विवस्ताओं में जीवित है हम एक तरफ कहते हैं आजाद हो गए है लिकिन गुलामी के सारे के सारे कानून अभी भी हमारे उपर लदे हो है एक भी कानून इस देश ने आजादी के बाद खत्म नहीं किया जो अंग्रेजों ने गुलामी के लिए लाया था इसलिए भारत स्वाभिमान मानता है कि ये आजादी अधूरी है ये स्वराज अधूरा है ये स्वतंतरता नहीं है ये एक तरह की परतंतरता और गुलामी की ही इस्थती है बस अंतर इतना ही हो गया है कि पहले इस देश पर राज करने वाले गोरे अंग्रेज थे अब राज करने वाले कुछ काले अंग्रेज पैदा हो गए है इस से ज़्यादा कोई अंतर इस देश की व्यवस्ताओं में नहीं आया मैं कुछ उधारन से मेरी बात इसपश्ट करना चाहता हूँ शहिद आजम भगत सिंग को फासी हुई थी आप सभी जानते हो उन्होंने एक अंग्रेज अधिकारी जिसका नाम था जेपी सांडर्स उसको गोली मार दे थी लाहुर में। सांडर्स को गोली क्यों मारी थी। सांडर्स वो अंग्रेज अधिकारी था जिसने इस देश के एक महन करांतिकारी लाला लाच्पत्राई के सिर पर लाठियों से इतना वार किया था कि लाला जी को ब्रेन हैमरेज हुआ था और उनकी म्रत्ति होई थी। सांडर्स नाम की जिस अधिकारी ने लाला लाच्पत्राई पर लाठी चार्ज किया वो अधिकारी को जब पूछा गया कि तुमने लाला लाच्पत्राई पर लाठी चार्ज क्यूं किया तो उसने का मेरा अधिकार था मेरा करतब भी था उसको जब पूछा गया कि तुमरा अ तो जड़त कहां थी Indian Police Act नाम के कानून और Indian Police Act का जब कानून इस देश में बना और लागू किया गया तो वो साल था सन 1860 1860 में अंग्रेजों की सरकार ने ये कानून इस देश में लागू किया था Indian Police Act ये कानून लंदन से पास हुआ था British Parliament से इसको पास किया गया था और भारत में इसको लागू किया गया British Parliament में इस कानून के समय की जो बहस हुई थी उसके सारे दस्तावेज हमने निकाले और उनको बड़े बारीकी से और ध्यान से पढ़ा अंग्रेजों ने ये पुलिस बनाई क्यों? क्योंकि 1860 के पहले इस देश में पुलिस नहीं होती थी आज हम डोलते न पुलिस कानून व्यवस्था का रक्षण करने के लिए है 1860 में जब पुलिस बनी थी तो उसका ये उद्देश नहीं था कानून व्यवस्था का रक्षण करना उनका उद्देशिता भारत के क्रांतिकारियों को जम कर मारना, पीटना और उनके उपर अत्याचार करना इसलिए इस कानून में एक व्यवस्था की गई कि हर पुलिस अधिकारी को right to offense दिया गया किसी भी भारतिये क्रांतिकारी को right to defense नहीं मिला इसको मैं सरल भाषा में समझाता हूँ right to offense क्या होता है और right to defense का मतलब क्या है अगर कोई अंग्रेज पुलिस अधिकारी के दिल में आए कि मुझे इसको लाठी से पीटना है, वो पीटेगा, ये उसका right to offense है मारेगा, पीटेगा, सिर्फ फोड़ देगा, टांगे तोड़ देगा लवलुहान कर देगा आपको, ये उसका right to offense है लेकिन जो पिट रहा है, अगर वो लाठी को पकड़ेगा तो उसका अधिकार उसको नहीं है, right to defense नहीं है right to defense नहीं है, इसका माने आप पिटते रहिए अगर आपने लाठी पकड़ी, तो कानून कहता है कि आपके खिलाफ मुकदमा होगा, कि आपने पुलिस अधिकारी को duty करने से रोका, उसकी duty क्या है, आपका सिर्फ फोड़ देना लाठीयों से, टांगे तोड़ देना, ये उसकी duty है, उसका कर्तव है और आप अगर लाठी पकड़ रहे हैं अपने बचाओ के लिए, तो आप उसको duty करने से रोक रहे हैं तो मुकदमा आपके उपर चलेगा, ना कि पुलिस अधिकारी के उपर, ऐसा कानून इंडियन पुलिस एक्ट तो सांडर्स के खिलाफ जब अधालत में बात गई और सांडर्स ने ये जवाब दिया कि मुझे तो कानून ने अधिकार दिया था, मैंने लाला लाच पत्राई के सिर पर लाठीयां मारी, तो ये कानून है मैंने उसका पालन किया, मैंने कोई अपराद नहीं किया और सांडर्स बाइज़त बरी हो गया उसको कोई सजा नहीं मिली क्योंकि अधालत में कहा कि हम तो कानून के आधार पर फैसला कर सकते हैं, नियाए नहीं दे सकते नियाए देना एक अलग चीज होती है, कानून के आधार पर फैसला करना बिलकुल अलग चीज होती है नियाए तो ये कहता है कि जिस सांडर्स ने लाला जी को मारा लाठीयों से सिर्फ फोड़ दिया उस अधिकारी के खिलाफ कोई मुकदमा होना चाहिए था, उसको जेल में होना चाहिए था क्योंकि लाला जी ने कोई कानून नहीं तोड़ा था इस देश का, जब उनके ऊपर लाठीयों बरसाई गई थे वो तो एक शांती सभा करने की तैयारी कर रहे थे कोई कानून का उलंगन नहीं कर रहे थे वो हिंदुस्तान की और अंग्रेजी सरकार की किसी संपत्ती का नुकसान नहीं कर रहे थे कोई घर नहीं जला रहे थे, कोई बस को नहीं तोड रहे थे, कोई पुलिस जीप को नहीं तोड रहे थे किसी पुलिस अधिकारी के ऊपर कोई वार नहीं कर रहे थे वो तो शांती के साथ रॉलेट एक्ट भारत में लागू ना हो उसके खिलाफ एक सभाकी तयारी कर रहे थे उस समय लाठियां बरसाई गई बिना उनको चेतावनी दिये हुए और उसमें उनकी मौत हुई मुकदमा चला तो सांडर्स बरी हो गया क्योंकि कानून अंग्रेजों का बनाया हुआ था उस कानून के आधार पर अधालत ने फैसला दे दिया कि सांडर्स का कोई कसूर नहीं है बाद में उसका प्रमोशन करने की बात हुई तब भगत सिंग को गुस्सा आया और शहीद आजम भगत सिंग को अकेले गुस्सा नहीं आया उनके जो सही होगी थे चंदरशेकर आज़ाद उनको भी गुस्सा आया और उन्हें ने कहा कि अंग्रेजी साशन और नयाय विवस्था में हमको इतना भी नयाय नहीं मिल सकता कि हम हमारे क्रांतिवीर लाला लाचपतराई की मौत के बारे में सोच सकें समझ सकें और उसका कोई रास्ता निकाल सकें, समाधान निकाल सकें, इतना भी नहीं मिल सकता, तो भगत सिंग ने संकल्प ले लिया कि अब मुझे कानून अपने हाथ में लेकर नयाय करना पड़ेगा, और उन्होंने वो किया, सांडर्स को उन्होंने गोली से मार दिया, मारने की कहानी वो आप सबको मालूम है, इसलिए सुनाना नहीं चाहता, और गुसा इतना था भगत सिंग को, कि एक ही गोली में सांडर्स मर गया था, फिर भी दो गोली और चलाई उन्होंने उसके शरीट पर, इतना गुसा था, और उसके बाद भगत सिंग ने एलान किया कि अब मुझे फांसी हो जाए, तो भी कोई गम नहीं है, क्योंकि मुझे लगता है कि मैंने नियाए ले लिया, अब फांसी हो जाए तो कोई गम नहीं है, अपने साथियों को एक दिन मीटिंग में बात करते हुए, भगत सिंग कहते हैं कि ये सांडर्स का मरना जरूरी था, नहीं तो ये दूसरे किसी लाला लाच पत्राई को मारता, तीसरे किसी लाला लाच पत्राई को मारता, चोथे किसी लाला लाच पत्राई को मारता, और हमारे पास लाला जी जैसे लोग बहुत कम हैं, जो देश की आजादी के बारे में इतना काम कर रहा है इसलिए हम दूसरे लाला लाच्पत्राई को खो नहीं सकते उससे बहतर है कि हम सांडर्स को विदा करें इसलिए सांडर्स का मरना जरूरी था और उसके बाद की घटना तो आप जानते हैं असेंबली में बम फेका तो वो घोशना पत्र अंग्रेजों तक पहुचे इसके लिए इन दोनों ही आधार पर फांसी हुई तो मुझे जो कहना है वो ये कि शहीद आजम भगत सिंग को जिस कारण से फांसी हुई वो कारण तो 15 गस्त 1947 के बाद बदल जाना चाहिए था जिस कानून ने लाला जी के सिर पर लाठियां बरसाई वो कानून तो जला दिया जाना चाहिए था इस तेश में सांडर्स जैसे अधिकारियों को जो राइट टू अफेंस दिया गया आजादी के बाद किसी पुलिस अधिकारी को ये राइट टू अफेंस कैसे दिया जा सकता है जो अंग्रेजों ने कभी दिया अपनी अधिकारियों का इस पर बहस होनी चाहिए थी लोक सभा में लेकिन दुख और दुर्भाग इस देश का ये है कि जिस इंडियन पुलिस एक्ट के आधार पर सांडर्स ने लाला जी को लाटियां मार मार के शहीद कर दिया वो इंडियन पुलिस एक्ट आज भी इस देश में चल रहा है और उसमें कोई कौमा फुलिस टॉप का बदलाव नहीं हुआ है इसलिए हम कहते हैं भारत स्वाविमान की तरफ से कि आजादी अधूरी है स्वतंतरता आई नहीं है बसंतर इतना ही हो गया है कि पहले गोरे अंग्रेजों की पुलिस लाठी चार्ज किया करती थी अब काले अंग्रेजों की पुलिस लाठी चार्ज करती है होता है कि नहीं इस तेश आप अपनी कोई सम्वेधानिक मांगों को मानने के लिए मनवाने के लिए आप अपने मूल अधिकारों की रक्षा करने के लिए जब भी सरकार के सामने जाते है पुलिस बरबरता से लाटियों से पीटती है मारती है सिर्फ फोड़ देती है टांगें तोड़ देती है यह आज भी होता है अभी थोड़े दिन पहले की एक सची घटना सुनाता हूँ मैं टेलिविजन के लिए जिसका नाम है नेशनल ब्लाइंड असोसियेशन राश्व्री अंध लोगों का संगटन जो आँखों से देख नहीं सकते हैं उन अंधे लोगों के संगटन की तरफ से दिल्ली के जंतर मंतर पर एक कारिक्रम आयुजित किया गया था कारिक्रम कुछ नहीं था अंधों ने सरकार के सामने अपनी मांग रखनी थी और उनकी मांग बिलकुल वाजिव थी और उनकी मांग साधरन सी थी कोई बहुत बड़ी मांग भी नहीं थी कि हर एक अंधे के साथ एक ऐसे व्यक्ती को यात्रा करने का मुफ्त अधिकार दिया जाए जो उसको सड़क दिखाता है पार कराता है साधरन सी मांग थी कोई बड़ी मांग नहीं थी इस पर जंतर मंतर पर अंदे लोग एकटे हुए और उन्होंने कोई सरकार के सामने ग्यापन रखने की बात सोची पुलिस ने उनके उपर बरबरता से लाठी चार्ज किया सत्रे लोगों के सिर्फ आड़ दे सिर्फ खट गए सत्रे लोगों के और उस दिन का दरश ये था के अंधों के साथ जिनको दिखाई देता था वो भाग लिये इधर उधर की गली में क्योंकि उनको रास्ता पता था लेकिन अंधे तो भाग नहीं सकते वो देख नहीं सकते उनके तो सिर्फ हट गए इस देश में उस दिन मैंने सोचा क्या हम स्वतंत्र हो गए हैं क्या हम आजाद हो गए हैं इस देश में कोई स्वराज जा गया है आजादी के 62 साल के बाद अगर ये देखना पड़ रहा है हमको अपनी आखों से एक दूसरी घटना सुनाता हो हमारे देश में विकलांग लोगों का एक संगठन है जैसे अंधों का है वैसे विकलांगों का है जिनको कभी पोलियो हो गया जिनके पाउं खराब हो गए पाउं सूप गए वो चल नहीं सकते वो साइकल रिक्षा से चलते तो विकलांग लोगों का एक एसोसियेशन उन्होंने कोई एक कारिक्रम करने का तैय किया और उस कारिक्रम में उन्होंने रैली निकाली उस रैली के उपर पुलिस का लाठी चार्ज हुआ और विकलांग जो भाग नहीं सकते बच नहीं सकते उनके सिर्फ फूटे उसमें एक तीसरी घटा सुनाता हूँ आपको हिंदुस्तान में राजिस्तान एक नाम का राज्य है उस राजिस्तान राज्य के कुछ किसानों ने एक संकल्प लिया कि हमारे गाउं को पीने का पानी मिलना चाहिए हमारे खेत को पीने का पानी मिलना चाहिए इसके लिए कोई बड़ा कारिकरम हो क्योंकि राजिस्तान सरकार ने अभी थोड़े दिन पहले एक फैसला लिया था कि गाउं गाउं में शराब की दुकाने तो खोली जाएंगी पीने का पानी मिले या ना मिले और बहुत दुक और अफ्सोस है कि ये फैसला जिनोंने किया था वो वसुंद्रा राजे सिंदिहा की सरकार थे राजस्थान उनका फैसला था कि गाउं गाउं में शराब की दुकाने खुलें लोगों को शराब मिले पीने को पिलाने को शराब में डुबो दो पूरे राजिस्थान को ये एक ऐसी पार्टी की सरकार का फैसला था जो भारतियता की बात करते हैं राश्टर बक्ती की बात करते हैं देश बक्ती की बात करते हैं संस्कृती की बात करते हैं सब्विता की बात करते हैं भारतिय सब्विता में शराब में डूब जाएं हम सब और डूबो दें सब को, ये कौन सी पुस्तक में लिखा है, कौन से वेदों में लिखा है, सरकार का फैसला था, किसानों ने विरोध किया, किसानों ने का हमको शराब नहीं चाहिए, हमको तो पानी चाहिए, हमको शराब उस दिन मैंने अपने आप से पूछा देश आजाद हो गया है देश स्वतंतर हो गया है इस देश के अन दाता के ऊपर इस देश के उत्पादन करता सबसे बड़े उत्पादन करता किसान के ऊपर अगर इस देश की नौकर पुलिस गोली चलाती है नौकर मालिक की इस्थती में आता है और मालिक नौकर की इस्थती में आ जाता है कैसी आज़ादी है कौन सी स्वतंतरता इस देश और ये राजिस्थान सरकार का अकेला कहानी नहीं है बंगाल सरकार की कहानी भी ऐसी है वो बीजेबी की सरकार थी वहाँ कम्यूनिस्टों की सरकार सिंगूर नाम का एक गाउं है वहाँ के किसानों ने अपनी जमीन बचाने के लिए जमीन की सुरक्षा करने के लिए कोई अंदोलंच छेडा सरकार जबरजस्ती उनकी जमीन छीनना चाहती थी किसान जमीन देना नहीं चाहते थे जगडा सरकार और किसानों का हुआ सरकार की पुलिस ने किसानों पर गोलियां चलाई 17 किसान एकी दिन एकी समय में मारे गए जमीने छीन कर एक बड़ी कमपनी को बेची गई वहां जगडा हुआ और उस दिन फिर सोचने के लिए मजबूर होना पड़ा कि बीजेपी की सरकार की पुलिस हो या कम्यूनिस्ट सरकार की पुलिस हो पुलिस एकी ही है पुलिस का चरित्र एकी ही है पुलिस का कानून एकी है पुलिस की व्यवस्था एकी है अगर कॉंग्रेस की सरकार होती तो भी पुलिस ऐसे ही काम करती है इसका मतलब ये है कि सरकारें बीजेपी, कॉंग्रेस, जनतादल, सीपीम, सीपी आई की भले बदलती रहें पुलिस व्यवस्था नहीं बदलती वो वैसी की वैसी ही चलती है जो डेड़ सो पौने दो सो साल पहले अंग्रेजों ने शुरू की थी अगर पुलिस व्यवस्था डेड़ सो पौने दो सो साल पुरानी है और पुलिस का कानून 1860 के साल का है और वो आज भी चलता है आजादी के 62 साल के बाद तो हमको भारत स्वाविमान की तरफ से ये कहना पढ़ता है कि आजादी अधूरी है स्वतंतरता आई नहीं है सुराज इस्थापित हुआ नहीं है इसलिए हमको भारत स्वाविमान की जरूरत पड़ी है कब बदलेगा ये पुलिस कानून और क्यों नहीं बदलना चाहिए इसको जिस पुलिस कानून के अत्याचारों के चलते लाखों भारतवासियों को शाहदत देनी पड़ी हो वो पुलिस कानून आजादी के बाद क्यों नहीं बदलना चाहिए क्यों वही कानून चलना चाहिए इस देश एक और उधारन देता हूँ आपको अंग्रे जोने 1860 में एक और कानून बनाया था जैसे ये पुलिस एक्ट बनाया ना ऐसे एक और कानून बनाया था उसका नाम है इंडियन सिविल सर्विसिज एक्ट इसको आजकल हम कहते हैं इंडियन एड्मिनिस्ट्रेटिव एक्ट कलेक्टर नाम का एक अधिकारी अंग्रे जोने नियुक्त किया 1860 में उसका काम क्या था भारत के किसानों से पैसे इकठे करना भारत के व्यापारियों से पैसे इकठे करना भारत के उद्योग पतियों से पैसे एकठे करना और अंग्रेजी सरकार को कोश में भरना ये काम था इसलिए उसका नाम दिया गया collector, collector माने to collect the money पैसे एकठे करने वाला अधिकारी collector बना इस देश में अंग्रेजों ने उसके लिए कानून बना दिया Indian Civil Services Act इस कानून के आधार पर एक परीक्षा ली जाती थी उस परीक्षा में अंग्रेजों को select किया जाता था और भारत में collector बना के नियुक्त किया जाता था उनका मूल काम था गाओं गाओं गली गली नगर नगर से धन पैसा वसूल करके अंग्रेजों के खजाने में जमा करते रहना इसके लिए वो हुआ करता था अब अजादी आ गई 15 अगस्ता आ गया 1947 हो गया वो collector तो अभी भी जिन्दा है इस देश में वो कानून तो अभी भी जिन्दा है इस देश में बसंतर इतना है कि उसको पहले Indian Civil Services Act कहा करते थे अब उसको Indian Administrative Act कहा जाता है पोस्ट तो वही है अधिकार तो वही है व्यवस्था तो वही है उसमें कोई बदला हो नहीं जितने अधिकार इस देश में अंग्रेजों के collector को हुआ करते थे उससे कुछ कम अधिकार नहीं है नाफ सुत्रा हो जाए थोड़ा देखने में अच्छा लगे तो नाम उसका कर दिया District Magistrate कहीं कहीं उसको कहते हैं Deputy Commissioner काम उसका वही है जो अंग्रेजों के जमाने में था व्यवस्था वही है जो अंग्रेजों के जमाने में थी और हमारे देश में ये जो नए कलेक्टरों को तयार किया जाता है उनका पाठिकरम वही है जो अठारे सु साथ में था वही सिलेवस पढ़ाया जाता है उनको जो अंग्रेजों के जमाने में पढ़ाया जाता था हमारे देश में एक मसूरी नाम का छोटा सा इस्थान है वहाँ पर एक कॉलेज चलता है ये कलेक्टर लोगों की ट्रेनिंग के लिए मैं कभी-कभी वहाँ व्याख्यान देने के लिए जाता हूँ दुरभागे से मेरे जैसे लोगों को कई बार वो बुला लेते हैं तो मैं उनसे यही पूछता हूँ कि तुम पहले तैयारी करते थे अंग्रेजों के जमाने में वही तैयारी अब क्यों करते हो अंग्रेज तो चले गए इस देश से वो कहते हैं राजी भाई क्या करें कानून नहीं बदला सिलिवस नहीं बदला जो सिलिवस हम पढ़ते थे उस समय वो याज पढ़ते हैं कानून भी वही है इतिहास भी वही पढ़ते हैं जो अंग्रेज लिखकर छोड़ गए थे अपना इतिहास भी नहीं पढ़ाया जाता हूँ इसलिए लगता नहीं कि कोई आजादी और स्वत्मतरता इस देश को मिल गए और एक उधारन देता हूँ 1860 में अंग्रेजों ने और एक कानून बनाया था उसका नाम है इंडियन इंकम टेक्स एक्ट यह 1860 में बना और इसके थोड़े दिन पहले एक कानून बनाया था Central Excise Act केंद्रिय उत्पाद कर का कानून वो थोड़ा पहले आया और उसके 1860 में दूसरा आगया इंडियन इंकम टेक्स एक्ट इन दोनों कानूनों को बनाने के समय British Parliament में लंबी बहस होई है यह जानना बहुत जरूरी है हमको के यह कानून आया क्यों अंग्रेजों की संसद में बात हो रही है और यह अंग्रेज अधिकारी बात कर रहे हैं वो क्या कह रहे हैं 1857 में भारत में जो करांती हुई थी उसको वो विद्रोह कहते थे क्रांती नहीं कहते थे सैनिकों का विद्रोह था ऐसा वो बोला करते तो अंग्रेजी संसद में कह रहे हैं कि वो सैनिकों का जो विद्रोह हुआ था 1857 में उस विद्रोह ने हमारी कमर तोड़ दी ये खुद अंग्रेज कह रहा है अपनी संसद में कमर कैसे तूटी 10 मई 1857 को शुरुआत होई मेरट के एक छोटे से महले से भारतवासियों का गुस्सा इतना तेज था उबाल इतना जादा था कि अंग्रेज अधिकारियों के घर जला दिये मेरट में 10 मई 1857 की शाम 5 बजे के आसपास और कई अंग्रेज अधिकारी जल कर उसमें मर गए जो भागे घरों से निकल कर महले और पडोस के लोगों ने उनको पीट पीट के मार डाला उनको हसिये से काट डाला गरदन काट दे मेरट में इतनी बड़ी क्रोध की अगनी फैली थे उससे अगले दिन दिल्ली में शुरू हो गया 11 मई, 12 मई, 13 मई, 15 मई तक दिल्ली के सारे अंग्रेजों का कतले आम हो चुका था एक अंग्रेज दिल्ली में पांच दिन के बाद जिन्दा नहीं बचा फिर जलंदर में शुरू हो गई, होशयारपूर में शुरू हो गई, कपूर्थला में शुरू हो गई फिर ये करांटी की लहर बरेली पहुँची, शाजापूर पहुँची, सहारनपूर पहुँची भारत के साड़े 300 इस्थानों पर ये करांटी उनको हसियों से काट दिया, या लाठियों से पीट कर मार दिया, ऐसी इस्थती थी माने साधरन भारतवासियों के मन में इतना गुसा और इतना प्रतिशोत था, कि उन्होंने अंग्रेजों को खतम किया ये गुसा क्यों था, उसके कई कारण थे, उनमें सबसे बड़ा कारण ये था, कि अंग्रेज बे तहा इस देश को लूट रहे थे, बे इंतहा लूट रहे थे धन संपत्ती लोगों का लूट लूट कर इस देश से लेके लंदन जा रहे थे अंग्रेज कितना लूट रहे थे इस देश को, एक ही उधारन देता हूँ, सारे उधारन देने का तो समय नहीं है, वक्त नहीं है एक अंग्रेज था, उसका नाम था, रॉबर्ड क्लाइब, उसने कलकत्ता लूटा था और कलकत्ते को लूट कर जो धन जमा हुआ था, वो लेके लंदन गया था रॉबर्ड क्लाइब की ब्रिटिश पार्लेमेंट में पेशी होई थी और उसको इंग्लिश प्राइम मिनिस्टर ने पूछा, कि तुम भारत से क्या लेके आए तो उसने का भारत से नहीं लाया, भारत के एक राजय के एक शहर के एक एक लाके से कुछ लेके आया correction किया उसने प्राइम मिनिस्टर के statement उसने का पूरे भारत से लाना तो मेरे बस की बात नहीं है और हम अंग्रेजों को हजार साल लगेंगे तब पूरे भारत से कुछ हम ला पाएंगे मैंने तो भारत का एक राज बंगाल और उसका एक शहर कलकत्ता और उसका एक छोटा सा इलाका उतना ही लूटा है और वो धन में यहां लेके आया तो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर पूछ रहा है कितना धन लेके आया उसने का गिना नहीं है गिनती नहीं किये तो अंदाजा बता दो तो वो कहता है कि आप अंदाजा लगाना चाहते हैं तो इस से लगा लो कि भारत से जो धन में लूट कर लाया हूँ वो सोने के सिक्के हैं चांदी के सिक्के हैं हीरे जवहरात हैं और बेशकीमती धातुएं हैं ये सब भरबर के लाने के लिए मुझे पानी के 900 जहाज लगे और ये घटना जिस समय की है उस समय का पानी का एक जहाज इतना बड़ा होता था कि उसमें 60 से 70 मीटरिक टन सामान आता था आज जो पानी के जहाज हैं उनमें 200 से 1000 मीटरिक टन सामान आता है कुछ-कुछ जहाज तो ऐसे भी हैं जिन में धाई तीन हजार मीटरिक टन सामान आता है इस समय के जहाज बहुत विशालकाएं हैं लेकिन अंग्रेजों के जमाने के जो जहाज हुआ करते थे 60-70 मीटरिक टन मिटीरियल लेके जाते थे अब एक जहाज में 60-70 मीटरिक टन सामान आता है एक मीटरिक टन में 1000 किलोग्राम हो और ऐसे 900 जहाज भरकर सोने के सिक्के, चांदी के सिक्के, हीरे जभारात अगर एक अंग्रेज लेकर जाए तो कितनी बड़ी लूट है अंदाजा लगाई है और ऐसी लूट किसी एक अंग्रेज ने नहीं की थी जितने अंग्रेज आये सबने लूटा इस देश दस्तावेज बताते हैं कि ये अंग्रेज आया जिसका नाम रॉबर्ट कलाइब वो लूट के ले गया साथ साल वो इस देश में रहा लूटता रहा फिर उसके बाद वारेन एस्टिंग आया उसने लूटा फिर उसके बाद करजन आया उसने लूटा फिर लिलित को आया उसने लूटा फिर लॉरेंस आया उसने लूटा फिर डलहोजी आया उसने लूटा फिर विलियम वेंटिंग आया उसने लूटा और ये लूट का सिलसला तब तक चलता रहा जब लाड्-माउंट बेटन इस देश का آخرी गवर्न जनरल बनके आये तो रोबर्ट कलाइब से शुरू होकर और मांट बेटन तक अंग्रेजों के 84 गवर्न जनरल इस देश में आये सब ने लूटा किसीने साथ साल किसीने दस साल किसी ने 12 साल किसी ने 5 साल किसी ने 3 साल और ये सारा धन इकठा हो होकर लंदन पहुच गया इस धन की ताकत पर अंग्रेज़ों ने ओद्योगिक करांति की वरना इंगलेंड के पास ओद्योगिक करांति करने के लिए पूजी नहीं थी एक अंग्रेज की डायरी का एक वाक्य सुनाता हूँ उस अंग्रेज का नाम था जेम्स वॉट आपने सुना होगा भाब के इंजन का आविशकार उसने किया जेम्स वॉट अपनी डायरी में लिखता है कि अगर मेरा जनम East India Company के भारत प्रवास के पहले हो गया होता तो मैं और मेरा आविशकार दोनों ही मर गए होते डायरी में आगे वो लिख रहा है कि मैं और मेरा आविशकार क्यों मर गए होते तो जेम्स वॉट कहता है कि कि किसी भी आविशकार को फलीभूत होने के लिए और द्योगिक तकनीकी में बदलने के लिए बहुत बड़े पूजी निवेश की आवशक्ता होती है बहुत धन की आवशक्ता होती है और वो धन हमारे इंग्लेंड के पास कभी नहीं होता जो इस्ट इंडिया कंपनी ने भारत को नहीं लूटा होता अब मुझे समझ में आया ये डायरी के दो वाके पढ़ने के बाद कि सारे अंग्रेज आवशकारक जो सफल हुए वो प्लासी के युद्ध के बाद ही सफल हुए जब भारत से लूट कर धन उन्होंने लंदन में जमा करना शुरू किया तब उस धन से उन्होंने उद्ध्योग बनाना शुरू किया तब उस धन से उनके यहां उद्ध्योगी करांती आई वरना तो भुकमरी का शिकार था इंग्लेंड जब इस्ट इंडिया कंपनी भारत आई थी तो इंग्लेंड सबसे गरीब देश था दुनिया का इंग्लेंड के इतिहासकारों ने इंग्लेंड के इतिहास में लिखाए कि 15-15 शताबदी और 16-15 शताबदी में इंग्लेंड में 29-30 करोड लों भूख से मर गए थे इतना बुरा हाल था इंग्लेंड का कुल आबादी जिस देश की 6 करोड हो और उसमें 3.5 करोड भूख से मर जाए ये कोई मामूली बात नहीं है आधी आबादी भूख से मर गई क्योंकि खाने को कुछ नहीं था पहनने को कुछ नहीं था अंग्रेजों ने कपड़ा पहनना भारत से सीखा अंग्रेजों ने कपड़ा बनाना भारत से सीखा भारतवासियों के संपर्क के पहले तो इंग्लेंड में कोई कपड़ा बनाना नहीं जानता था पहनना भी नहीं जानता नंगे रहते थे आदिवासियों की तरह बनवासियों की तरह तो ये तो सारी की सारी कहानी है भारत के लूट की यहां का पैसा वहां गया अब ये ब्रिटिश पार्लिमेंट में बहस हुई 1860 में और ये तैह हुआ कि भई भारत की जो करांती हुई 1857 की उसका बड़ा कारण क्या था तो एक अंग्रेज कहता हमने लूटा भारत को ये बड़ा कारण था दूसरा कारण क्या था तो एक अंग्रेज कहता हमने मार मार के भारतवासियों को इसाई बनाया जो वो बनने को तयार नहीं थे दूसरा कारण ये था तीसरा कारण क्या था एक अंग्रेज कहता हमने भारत की सबसे पवित्र गाय को कतले आम किया भारत में वो बड़ा कारण था आप जानते हैं सबसे पहला कतल खाना इस देश में 1760 में अंग्रेजों ने शुरू कर दिया था कलकत्ता में गाय कटती थी और इंदुस्तानियों की छाती पर छुरी चलती थी गाय कटती थी तो ऐसे अंग्रेज दस्तावेजों में अंग्रेजी दसावेजों में ये कहानी दर्ज है कि एक-एक अंग्रेज बयान दे रहा और वो बता रहा ये कारण था ये कारण था ये कारण था इस कारण भारत में हमारे खिलाफ बगावत हुई अब एक अंग्रेज प्राइम मिनिस्टर पूछ रहा इन सब से कि अच्छा बताओ बगावत के लिए पैसा किस ने दिया धन भी तो एकठा हुआ होगा तो एक अंग्रेज जो यहां हिंदुस्तान में 17 साल रहा और किसी तरह जिंदा बचकर वापस इंग्लेंड पहुँच गया वो कहता है कि भारत की आजादी की लड़ाई जिसक कहां से आई तो भारत के उद्योग पतियों ने दी व्यापारियों ने दी कारीगरों ने दी किसानों ने दी लोगों ने इतना धनी कठा किया था इस क्रांती के लिए इस 480 करोड को आज अगर समझना चाहें तो इसमें 300 का गुणा कर लेना तब इसको आज समझ पाएं गया इतनी बड़ी क्रांती थी 1857 इस क्रांती में साड़े चार करोड हिंदुस्तानी लड़े थे अंग्रेजों के खिलाफ अगर हर एक हिंदुस्तानी के हाथ में एक तल पनी होंगी इस देश में और उन साड़े चार करोड तलवारों को बनाने के लिए लोहा बना होगा इस देश में उस लोहेको गलाने के लिए भट्टियाँ बनी होंगी ब्लास्ट फर्नेस बनी होंगी कितने करोड लोगों ने कितने करोड मीटरिक टन लोहा गलाया होगा उन लोहों से तलवारें बनी होंगी बंदूकें बनी होंगी छुरें बने होंगे हसिये बने होंगे हतोडें बने होंगे क्योंकि भारत वाती सो तो इनी से लड़े थे माने कोई सामान नहीं थी ये करान्ती, बहुत बड़ी थी, बहुत व्यापक थी और एक साथ साडे तीन सो स्थानों पर हुई थी, एक दो स्थान पर ने तो ब्रिटिश पारलेमेंट में ये सारी बहस हो रही है तो प्राइम मिनिस्टर पूझ रहा, पैसे किस ने दिये, तो उद्योग पती, व्यापारी, किसान, कारीगरों ने दिये, तो प्राइम मिनिस्टर कहता है कि अब आगे से इस देश में साशन चलाना है, तो एक व्यवस्था करो, कि दुबारा कभी भारत के लोग करांतिकारिय पैसे दे न सकें उनके हाथ में पैसे छोड़ो ही मत ले लो सब छीन लो उनसे तो कैसे छीनोगे टैक्स लगा के छीनो इसलिए इस देश में इंकम टैक्स आया इंकम टैक्स इसलिए नहीं आया कि देश में सरकार चलानी थी अंग्रेजों को और उसके लिए धन की जरूरत थी इंकम टैक्स इसलिए लाया गया कि भारत के नागरिकों के पास पैसे इतने बचे ही नहीं जो वो करांतिकारियों को दान में दे सकें वो सारे पैसे अंग्रेज छीन कर अपने पास रखें इसके लिए income tax आए और income tax जब लगाया अंग्रेजों ने तो उसकी limit जानते हैं क्या थी 97% मने 100 रुपई आप कमा रहे हैं तो 97 रुपई अंग्रेजों को दे दीजे और ये कहानी पूरी तब समझ में आईगी जब और एक जानकारी में आपको दूँ ब्रिटिश पार्लिमेंट में बहस हो रही थी और बात चल रही थी कि खाली income tax लगाना है या दूसरे tax भी लगाने है तो बात हुई कि भारत के उद्योग पती और व्यापारी कोई भी सामान बनाए तो बनाने पही पहले उनसे tax ले लो उसको उन्होंने excise duty नाम दे दिया आप सामान बनाएं और बेचने के लिए जाएं तो बेचने पर उनसे tax ले लो उसको sales tax नाम दे दिया फिर बेचकर मुनाफ़ कमाएं तो मुनाफ़ पर tax ले लो उसको income tax नाम दे दिया सामान को बेचने के लिए एक गाउं से दूसरे गाउं जाएं तो road tax ले लो और toll tax ले लो और जिस गाउं से सामान लेके जाएं वहाँ ले लो और जिस गाउं में लेके आएं वहाँ ले लो गाउं में लेके आ रहे हैं तो ओक्ट्रॉई ले लो उनसे और गाउं से लेके जा रहे हैं तो exit tax ले लो उनसे ऐसे 20 तरह के tax उन्होंने लगा दिये Excise duty अंग्रेजों ने लगाई साड़े 300% माने 100 रुपई का सामन बनाओ तो साड़े 300 रुपई tax में दे दो उनको Income tax लगा दिया 97% 100 रुपई कमाई करो तो 97 रुपई अंग्रेजों को दे दो 3 रुपई बचेगा बस आपके पास Sales tax लगा दिया 180-200% तक अलग-अलग वस्तुओं पर अलग-अलग Octroy लगा दिया 50-60% Municipal Corporation का tax लगा दिया अंग्रेजों ने कई-कई इस्थानों पर 70-80% परिनाम क्या हुआ? हिंदुस्तानियों से लूट-लूट कर सारा धन उन्होंने जमा कर लिया इंग्लेंड 1860 के पहले क्या होता था? लूटने का काम एक इस्थ इंडिया कंपनी किया करती थी उनके एजेंट हुआ करते थी और 1860 के बाद पूरी सरकार ही लूट खोर हो गई जिन्होंने कानून बना कर लूटना शुरू कर दिया इस तेश अब भारतवासी चिलाते थे कि हमारी लूट हो रही है अंग्रेज कहते थे हम तो कानून का पालन कर रहे हैं कानून बना दिया income tax का, कानून बना दिया central excise का, कानून बना दिया octroy का, तो अंग्रेज कहा करते थे हम तो कानून का पालन करते हैं भरे उसकी जेब कटे उसमें ऐसे लूट होगे तो बदनामी होगी सारे दुनिया के देश थूतू करेंगे कि तुम भारत को लूट रहे हो लूटने का कानून बना दो तो दुनिया को कहेंगे भई हम तो कानून का पालन कर रहे हैं में आपकी लूट होती है तो हम क्या करें ये व्यवस्त कैसे गाड़ियों में बैठ कर एसी गाड़ियों में बैठ कर डांडी मार्च सावर मती से निकले 57 किलो मीटर पैदल चले गाड़ियों में भर गए डांडी से 57 किलो मीटर पहले उतर गए गाड़ियों से पैदल चल गए अखवार वालों को फोटो आया डांडी मार्च कर रहे मैंने उस समय यही कहा था आगे डांडी मार्च का पाखंड करने से अच्छा है नमक को सस्ता कर दो जो गांदी जी की आत्मा कहा करती थी कोई ये देश आपको सुईकार कर लेगा नमक 15 रुपई के लोग और डांडी मार्च की याद दिला रहे हमको हमारे जले पर नमक छड़क रहे हैं ये सब इतने अत्याचारी और अन्यायकारी हैं कि गरीब आदमी जिसकी एक दिन की आमंदनी 20 रुपई से कम है ऐसे 84 करोड लोग हैं इस देश में उनको 15 रुपई के लोग का नमक खाना पड़े तो ये जले पर नमक छड़कने जैसा है जिसकी एक दिन की आमंदनी 20 रुपई हो इस देश में उसको 90 रुपई किलो दाल मिले 60 रुपई किलो टिंडा मिले 40 रुपई किलो की भिंडी मिले 24 रुपई किलो का आलू मिले 23 रुपई किलो की प्याज मिले 32 रुपई किलो की चीनी मिले आप उसके जले पर नमक छड़ और क्या कर रहे हैं? आप मजबूर कर रहे हैं कि वो दाल को खाए नहीं सिर्फ देखकर अपना दिल बहलाए कि ये दाल है छू के देख लो ये सबजी है इसकी शकल देख लो कैसे खाएगा? 20 रुपए किलो जिसकी 20 रुपए कि एक दिन की आमंद नहीं हो वो तो एक किलो आटा नहीं खरी सकता क्योंकि एक किलो आटा 26 रुपए का है मुझे यही बात दुख से और अफसोस से कहनी पड़ गई है आजादी आई नहीं है सुतंतरता आई नहीं है, सुराज जाया नहीं है यह तो आजादी के नाम पर लूट का एक नया तंतर बन गया है इस देश में, पहले गोरे अंग्रेजों के हाथ में था, आप काले अंग्रेजों के हाथ में है मैं जब भी इन नेताओं से कभी कभी मिलता हूं, पूछता हूं कि भाई क्यों है, आजादी के मिलने के समय में घटना हुई थी आजादी के थोड़े दिन के बाद की घटना एक सुनाता हूं, आप में से कई बुजरुगों को शायद वो घटना याद भी होगी क्योंकि आपने तो उसका प्रत्यक्ष दर्शन किया होगा, मैंने तो पढ़ा है सिर्फ उस घटना के बारे में क्योंकि मेरा जनम नहीं हुआ था तब तक, एक इस देश के महान नेता हुए आचारे राम मनोहर लोहिया एक बार पंडित नहरू से उनकी मुठवेड हो गई संसद में लोहिया जी चुनाओ जीत कर एक बार लोकसभा पहुँच गए तो जब जब लोकसभा में प्रदान मंतरी नहरू जी का भाशन होता था, लोहिया जी सबसे ज़्यादा प्रशन किया करते थे और नहरू जी की हालत सबसे ज़्यादा खराब उनी के सवालों के जवाब देने में होती थी नहरू जी ने खुद स्विकार किया ये बार, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ वो कहा करते थे कि जब राम्मनो और लोहिया जी का भाशन होता है तो नहरू जी की हालत खराब हो जाती है जवाब क्या दे ऐसे तीखे सवाल किया करते एक दिन नहरू जी संसत में भाशन दे रहे थे और कह रहे थे कि मेरी योजनाओं ने हमारे देश की गरीबी कम की है तो लोहिया जी ने का कि सफे जूट मत बोलो नहरू जी ने का वो कैसे उन्होंने का कि गरीबी कम नहीं है जादा हुई है अंग्रेज जितनी गरीबी छोड़कर गए थे भारत सरकार ने गरीबी को बढ़ाया है कम नहीं किया है तो बहस हो गई लोहिया जी और नहरू जी में तो लोया जी ने का कि मैं सिद्ध करता हूँ तुमारे ही आखणों से कि गरीबी इस देश में बढ़ी है कि कम हुई है तो लोया जी ने एक अध्यन करके संसत में प्रस्तुत किया और सारे देश को उन्होंने ये सिद्ध कर दिया कि एक आदमी की एक दिन की आमंदनी ढ़ाई आने से कम है और अंग्रेज जब छोड़ कर गए थे इस देश को तब एक आदमी की एक दिन की आमंदनी लगबग चार से पांच आने के आसपास थे पंडित नहरू की नीतियों के चलते और पंचवार्श की योजनाओं के चलते वो पांच आने की आमननी ढायाना हो गई है मानि गरीबी दोगुनी बढ़ गई है ये लोहिया जी ने कहा और सिद्ध कर दिया नहरू जी जवाब नहीं दे पाए उसका क्योंकि आंकड़े सरकार के थे लोहिया जी के आंकड़े नहीं थे और लोहिया जी ने कहा कि हमारी दिशा गलत है जिस दिशा में हम देश को आगे बढ़ा रहे हैं ये दिशा तो गरीबी को बढ़ाने वाली है अमीरों को अमीर बनाएगी ये गरीबों को और ज़्यादा गरीबी आएगी ये ऐसी दिशा में हमने भारत को चलाना शुरू किया है और वो नहरू जी को जब गुस्से में आते थे तो नहरू पंडित कहा करते थे पंडित नहरू नहीं कहते थे वो कहते थे नहरू पंडे अभी भी समझ जाओ उल्टी दिशामे देश को तुमने चला दिया लेकिन लोहिया जी चले गए उसके बाद नहरू जी भी चले गए अब लोहिया जी ने जो आखड़े प्रस्तुत किये थे संसद में कि एक दिन की आमंदनी एक गरीब आदमी की ढ़ाई आने से कम है उन आखड़ों को मैंने दो हजार नौ में थोड़ा वेरिफाई किया और मैंने सिर्फ इतना ही किया कि साथ के दशक में जो इंफलेशन का रेट था मुलिवरद्धी का जो दर थी उसको मैंने जोड़ कर अगर आखड़े निकाले तो वो ढ़ाई आना आज भी ही है वो ढ़ाई आना अब बीस रुपया हो गया है क्योंकि रुपई की कीमत गिर गई है माने लोहिया जी के जमाने में गरीब की एक दिन की आमंदनी जो ढ़ाई आना थी अब 2009 में वो ढ़ाई आना ही है अगर आप उसमें रुपई की कीमत के घटाओ को जोड़ दें तो वो बीस रुपई निकलता है माने देश वहीं खड़ा है जहां 1960 में था और गरीबी उससे ज़्यादा बढ़ी है अंग्रेज जब देश छोड़कर गए थे हम कहेंगे जी आबादी बढ़ गई इसलिए गरीबी बढ़ गई आबादी का भी हिसाब बताता हूँ जब अंग्रेज भारत छोड़कर गए थे तो हम 32 करोड थे अब हम 115 करोड हो गए हमारी आबादी साड़े तीन गुनी बढ़ गई तो गरीबी साड़े तीन गुनी बढ़नी चाहिए तो बारे तेरे करोड लोग गरीब होना चाहिए 84 करोड क्यों हो गए गरीबी 21 करोड कैसे बढ़ गई आबादी तो साड़े तीन गुनी ही बढ़ी है गरीबी 21 करोड क्यों बढ़ गई है वो लूट जादा बने है पहले 70,000 करोल लूटते थे अब 20 लाग करोल लूट रहे हैं इसलिए गरीबी बढ़ गई है हर वो देश गरीब होता है जिसकी लूट होती है और ये मैं नहीं कहता राजीव दिक्षित नहीं कहता ये बात राजीव गांदी ने कही है कि लूट कि लिए भेजता हूँ तो उसके पास सिर्फ 15 पैसा पहुँचता है माने 85 पैसा लूट लिया जाता है बीच में ही और वो लूट खोर कौन है तो उन्होंने कहा था कि हम सत्ता के दलाल और हमारे अधिकारी यही लूट रहे हैं इस देश को अब ये बात कही थी 1984 में जब रष चार और चरम पर पहुच गया घोटाले बाजी और चरम पर पहुच गई तो मुझे तो यह लगता है कि उस समय एक रुपए में से 15 पैसा पहुचता था गरीबों तक अब तो एक रुपए में शायद 10 पैसा भी नहीं पहुचता होगा गरीबों तक हो सकता 5 पैसा भी नही टैक्स भी दे रहे अब प्रत्यक्ष कर इंडारेक्ट टैक्स इस इतने बढ़ाए हैं सरकार ने जो दुनिया के किसी देश में नहीं बढ़े होंगे वो सब बढ़ा हुआ टैक्स का पैसा हम दे रहे हैं कभी हमने कमी नहीं की लेकिन वो पैसा जा कहा रहा है विकास तो हो नहीं रहा है आज़ादी के 62-63 साल के बाद भी ढ़ाई लाग गाउं में पीने का पानी नहीं है 21 करोड परिवार हैं इस देश के गाउं में रहते हैं उनमें से सिर्फ 7 करोड परिवारों को पीने का पानी है 14 करोड को तो पीने का पानी नहीं है 3 लाग गाउं में चड़ने की सड़क नहीं है डाई से पौने 3 लाग गाउं में बिजली नहीं है इस देश में उद्योग नहीं है, व्यापार नहीं है, गाउं उजड रहे हैं लोग भाग कर शहर में आ रहे हैं और शहर में आकर क्या जीवन बिता रहें? जो गाउं में रहने वाले बेरोजगार लोग थे वो शहर में आकर नौकरी की तलाश में जुगी जौपणियों में अपना जीवन बिता रहें। हमारे बड़े बड़े शहरों में जुगी जौपड़ियां बढ़ रही है बंबई है दिल्ली है मदरास है कलकता है ऐसे सारे बड़े शहरों की 65 प्रतिशत आबादी जुगी जौपड़ी में रहती है 65 प्रतिशत जहां कीचड में कीले बिल बिल आते रहते हैं उन जुगी जौंपडियों में जहां आप नहीं जा सकते नाक पर रूमाल रखे बिना वहां लोगों की पीडियां दर पीडियां गुजर जाती है शादियां होती हैं बच्चे होते हैं उनी जुगी जॉंपड़ी इन जुगी जॉंपड़ियों में रहने वाला है कौन तो पता चला गाउं का विस्थापित किसान मजदूर कारीगर जिसको गाउं में कोई काम नहीं मिला वो शहर में आ गया कुछ रिक्षा चलाने के लिए रहडी लगाने के लिए वो ही है जो रहता और आज़ादी के बाद इसकी संख्या लगातार बढ़ रही है कम नहीं हो रही है इसका माने विकास कहां हो रहा है मैंने तो देखा है कि आज़ादी के 62-63 साल में विकास अगर हुआ है तो नेता और अधिकारियों के घरों में हुआ है उनके परिवारों में हुआ है देश में नहीं हुआ है मैंने हिंदुस्तान के कुछ नेता और अधिकारियों की जनम कुंडली बनाई है जनम कुंडली से मतलब वो नहीं होरोस्कोप जो जोतिशी बनाते हैं मुझे नहीं आता जोतिश ग्यान मैंने तो दूसरी जनम कुंडली बनाई है वो ये कि ये व्यक्ति नेता बनने से पहले इसके घर में क्या था और नेता होने के बाद क्या हो गया अधिकारी का इस पद पर आने से पहले कितना धन संपत्ती था होने के बाद क्या हो गया अभी तक लगबग 420 नेताओं की जनमकुंडली तयार हुई है अब ये संख्याई ऐसी है तो मैं करूँ क्या उसका लगबग 420 नेताओं की जनमकुंडली तयार हुई है एक-एक नेता की एक छोटी सी जानकरी देना चाहता हूँ वो ये 20 साल पहले किसी के पास भी टूटी साइकल नहीं थी घर में और इतने पैसे नहीं थे कि वो चाए पी सकें अपने जेब से पैसे निकाल कर और आज 20 साल के बाद एक-एक के पास 20 हजार करोड से जादा की संपत्ती मैं बिना नाम लिए कहना चाहता हूँ आपको आप सब होशे आ रहे हैं तुरन समझ जाएंगे महराश्ट में एक नेता है जिसके पास 20 साल पहले फूटी कौडी नहीं थी अगर पुणे से बंबई आना हो तो बसका किराया नहीं था उस नेता के पास आज उस नेता के पास बंबई से पूना के बीच की हजारों एकड और लाखों एकड जमीन हैं अकेले एक नेता के पास हजारों लाखों एकड जमीन एक व्यक्ति के पास 20 साल पहले एक नेता था मुंबई में दादर रेलवे स्टेशन पर भाजी पाला बेचता था भाजी पाला समझते हैं पालक में थी वगरा वगरा आज उसकी संपत्ती खाली मुंबई में 28,000 करोड की है सिर्फ मुंबई 20 साल पहले एक नेता था नासिक में जो सिनेमा का टिकट ब्लेक किया करता था आज उसकी प्रॉपरटी 22,000 करोड की है महाराष्ट सभी राज्यों में नेताओं का ये हाई मेरा जन्म उत्तर प्रदेश का है वहाँ थोड़े दिन पहले एक अधिकारी पकड़ा गया CBI के चंगुल में आया जो उत्तर प्रदेश सरकार का चीफ सेक्रेटरी रह चुका है अखंड प्रताप सिंग उसके घर में चापा पड़ा 480 करोड रुपई की संपत्ति निकले मैंने अखंड प्रताप सिंग का वो यूपी केडर का आयेस केडर का अधिकारी रहा तो केडर की फस्ट पोस्टिंग से लास्ट पोस्टिंग तक की पूरी तंखा जोड़ दी मैंने वो 84 लाक रुपई बैठती है उसके पास 480 करोड की संपत्ति कहां से है और 84 लाक की जो तंखा बैठती है उसमें बीवी बच्चों का खर्चा पढ़ने का पढ़ने का रहने का कुछ तो हुआ होगा अब उसकी संपत्ति 480 करोड कहां से बैठती है ऐसे अधिकारी और ऐसे नेता एक दो नहीं है हजारों में हैं और हमने अंदाजा लगाया है हमारे देश में एक रिसर्च एंड एनलेसिस विंकर के संस्था है एक सी बियाई नाम की संस्था है एक एनफॉर्समेंट डिपार्टमेंट है इन सब के मिले जुले आंकड़ों से अंदाजा लगाया है लगबग 80,000 ऐसे नेता और अधिकारी हैं जिनोंने लाख करोड़ों रुपए लूट आए इस देश का और लूट कर भारत में नहीं विदेशों में जमा कर रखा है सुईस बेंकों में जमा कर रखा है सुईस बेंक के अधिकारियों का एक एसोसियेशन है वो बताते हैं कि भारत के नेता और अधिकारियों का उनके यहां 75 लाख करोड़ों रुपए जमाए 1500 अरब डॉलर सुईस बेंक के अलावा दूसरे देश हैं दुनिया में जहां पर टेक्स हैवन्स कहा जाता है अब समझ में आता है कि आप जो टेक्स का पैसा देते हैं मैं जो टेक्स का पैसा देता हूँ वो विकास में नहीं लगता वो नेताओं की तिजोरियां भरता है अधिकारियों की तिजोरियां भरता है और नेता और अधिकारी इतने हरामी हैं कि किसी भी इस्तर पर नीचे उतर कर आपके पैसे को लूट सकते हैं इतने हराम हैं आप तो मद्यप्रदेश के रहवासी हैं, नागरिक हैं इस मद्यप्रदेश में बहुत दिन पहले एक दुरगटना हुई थी भोपाल में गैस कांड हुआ था, उसमें सत्रे हजार लोग मर गए थे सुप्रीम कोट ने कंपनी के ऊपर मुकदमा करके कुछ पैसे बसूले थे पंद्रे सो करोल रुपए और बांटने का आदेश दिया था सभी नागरिकों को जिनके घर में मृत्य होई है, ये नेता और अधिकारी उसे भी खा गए है आप कलपना कर सकते हो, हमारे देश के नेता और अधिकारी किसी का कफन बेच के भी खा सकते हैं इतने निकरश्ट और नराधम किसम के लोग हैं पूरी दुनिया में इतने भ्रष्ट, इतने हरामी, इतने नराधम, अधिकारी और नेता शाइदी किसी देश में मिलेंगे जो इस भारत देश में दुनिया में समय समय पर सर्वे होते रहते हैं अभी थोड़े दिन पहले एक सर्वेक्षन हुआ पता किया गया कि दुनिया में 200 देश हैं किस देश की नौकरशाही किस देश के अधिकारी सबसे ज़्यादा भरष्ट है और दुनिया का सबसे बड़ा देश है भारत जहां के अधिकारी है और सबसे ज़्यादा बेईमान, सबसे ज़्यादा निकम में वो मैंनी कहता, अंतर राश्ट्रीय सर्वे की संस्था कहती है लूट रहे हैं, खसोट रहे हैं इस देश को, ले जाकर धन्जमा कर रहे हैं विदेशी बैंकों में अब यह लूट अगर इसी तरह से चले गी, तो देश तो गरीब ही होगा और देश में नीतियां और कानून अगर ऐसे बनेंगे जो अंग्रेजों की जमाने में थे तो कुछ लोग तो अमीर हो जाएंगे और अमीर और अमीर और अमीर और कुछ लोग तो भहेंकर गरीब और भहेंकर गरीब भहेंकर गरीब हो जाएंगे इसी देश में मुझे बहुत अफसोस है ये कहते हुए बाहरे सरकार की कुछ नीतियां है एक नीती का नाम है उधारी करण एक का नाम है वैश्वी करण एक का नाम है नीजी करण पिछले 1991 से इस देश में चल रही है 2009 तक इन नीतियों का क्या असर हुआ है उसका मैं थोड़ा अध्यन कर रहा हूँ तो पता चला कि नीतियों का जो सबसे बुरा असर हुआ है वो ये कि जो अमीर थे वो और अमीर हो गए जो गरीब थे और गरीब हो गए मैं एक ही उधारन से कहता हूँ कि उधारी करण और वैश्वी करण का सबसे बड़ा फाइदा अगर उठाया तो टाटा, बिरला, डाल्मिया, धिरूबाई, अम्बानी ये वगेरा, वगेरा, वगेरा इन लोगों ने उठाया और इनकी आमंदनी कितनी बढ़ गई है एक आदमी है मुकेश अम्बानी और एक है अनिल अम्बानी अभी थोड़े दिन पहले आपने अखवारों में पढ़ा होगा समाचार में सुना होगा कि इस मुकेश अम्बानी नाम के व्यक्ति ने अपनी बीबी के जनम दिन पर एक हवाई जहाज गिफ्ट कर दिया बीबी को 268 करोड रुपई का हवाई जहाज एक व्यक्ति अपनी बीबी को मुकेश अम्बानी ने अपनी बीबी को गिफ्ट नहीं दिया 84 करोड लोगों के गाल पर कसकर तमाचा मारा है कि तुम इतनी गरीबी और जरहालत में हो और मैं देखो कहां पहुँच गया उस मुकेश अम्बानी की आमंदनी मैंने निकाली थी एक मिनट की आमंदनी उसकी बीस हजार रुपए है एक मिनट की और भारत में 84 करोड लोगों की एक दिन की आमंदनी बीस रुपए से कम है ऐसा देश हमने बनाया है ये देश अभी नहीं बरदाश्ट होता ये नहीं चलेगा अभी और चलना नहीं चाहिए इस व्यवस्था को इस देश में अब तो कोई बड़ी करांती होनी ही चाहिए इस देश में कोई बगावत होनी ही चाहिए कोई इस देश में मुझे तो कभी कभी लगता है कि 1857 से बड़ी कोई करांती होनी चाहिए क्योंकि उस समय तो हम गोरे अंग्रेजों के खिलाफ लड़ रहे थे अब हमको काले अंग्रेजों के खिलाफ लड़ना है इसलिए लड़ाई थोड़ी जादा बड़ी होगी और गंभीर होगी पहले तो विदेशी थे हमें दिखाई देता था ये बाहर से आये हैं लूटे रहे हैं अब तो हमारे ही भाई बेहन हैं हमारे ही जैसे हैं देखने में रंग भी हमारे जैसा कपड़े भी हमारे ही जैसे वो ही लूट कोर हो गए उनसे लड़ना थोड़ा मुश्किल होता है घर के भाई लड़ाई से लड़ना थोड़ा मुश्किल होता है बाहर के दुश्मन से लड़ना आसान होता है इसलिए लड़ाई तो कोई बड़ी हो गया वेस्ते उस बड़ी लड़ाई की तैयारी का ही काम हम कर रहे हैं इस भारत स्वाविमान के नाम से इसलिए हमने ये संदुफन बार्टवासी लड़े थे उसमें, हमारी कोशिश है कि पांच करोड भारतवासी तयार हों अब इस नजी लड़ाई लडने के लिए, कम से कम. इस प्रयास में हम सब हैं. हम लड़ाई लडना चाहते हैं. और क्या लड़ाई लडना चाहते हैं कि सारी व्यवस्थाओं को बदल देना है जो हमारे देश में अंग्रेजों के समय से चल रही है लूट की विवस्ता है सबसे पहला काम हम क्या करना चाहते हैं भारत स्वाविमान का जो संगठन हमने खड़ा किया है और इसको तेजी से आगे बढ़ाने का प्रयास जो हम कर रहे हैं सबसे पहले इस पैसे को हम वापस लाना चाहते हैं इस देश आप बोलेंगे क्या ये हो सकता है हाँ हो सकता है मुश्किल नहीं है असंबव नहीं है करने वाला संकल्प अगर बढ़ा है तो दुनिया में कोई काम मुश्किल और असंबव नहीं है मैंने तो दुनिया के देशों का इतिहास पढ़ा है एक दम से असंभव लगने वाली चीज़ें संभव हुई हैं दुनिया में एक जमाना था जब कोई ये सोचता नहीं था कि पूरवी जर्मनी और पश्चिमी जर्मनी दोनों मिलकर एक हो जाएंगे वो हो गए एक जमाना था जो दुनिया के लोग सपना नहीं देखते थे कि सोवियत संभ जैसा मजबूत देश खंड खंड टूट जाएगा टूट गया एक जमाना था कि دुनिया में कोई सोच नहीं सकता था कि कम्यूनिजम का कोई पराभव हो जाएगा वो हो गया ऐसी असंबव चीज़ें अगर दुनिया में हो रही है एक जमाना था मैंने तो यूरोप में बहुत अभ्यास किया यूरोप के देशों का इतिहास का उनकी परंपरा सब बिता का यूरोप के सभी देश एक दूसरे के कटर विरोधी है जर्मनी फ्रांस को पसंद नहीं करता फ्रांस जर्मनी को पसंद नहीं करता जर्मनी और फ्रांस मिलके ब्रिटेन को पसंद नहीं करते डेनमार्क नीधर लेंड को पसंद नहीं करता वो उनको पसंद नहीं करता एक दूसरे के कटर खिलाफ देश है लेकिन अब सब एक हो गए हैं और उन्होंने एक करंसी बना ली है जिसका नाम है यूरो डॉलर जो कभी सपना नहीं था कि 24 देश मिलकर एक करंसी बना सकते हैं वो हो गया अब वो 24 देश मिलकर एक मार्केट बना रहे है Common European Market फिर Common European Parliament बना रहे है Common European Force बना रहे है पुलिस बना रहे है ये सब Asambhav से होने वाले काम हो रहे हैं तो भारत में भी कुछ Asambhav से दिखने वाले काम संभव हो सकते हैं और वो यही काम है कि शहिदों ने जो सपने देखे हैं और जो आदर्श के लिए बलिदान किये हैं वो हम पूरा कर पाएं इस देश में, ऐसा ही हमारा भी सपना है, हम इस व्यवस्था को बदलना चाहते हैं, हमारी इस बात की कोई तमन्ना नहीं है, कि सत्ता में कौन आए कौन जाए, बीजेपी आए, कॉंग्रेस चली जाए, कॉंग्रेस आए, जनतादल चला जाए, जनताद दोनों ने ही इस देश की जनता, कुछ नहीं हुआ सत्ता परिवर्दर, अच्छे लोगों को भी हमने देख लिया, उच्छ व्यवस्था में बिठा कर, वो भी कुछ नहीं कर पाए, डॉक्टर एपी जे अब्दुलकलाम जैसा पवित्र आदमी इस देश का राश्रुपती हुआ और पांच साल में देश की अर्थ व्यवस्था का एक प्रतिशत भी नहीं बदल पाया, मतलब क्या है, किसी अच्छे आदमी को अगर बुरी व्यवस्था में बिठा दोगे तो वो भो भी कुछ नहीं कर सकता, एक बार डॉक्टर अब्दुलकलाम के साथ ये प्रश् ये था कि आप बहुत पवित्र आदमी हैं, बहुत इमांदर आदमी हैं, बहुत करमठ आदमी हैं, बहुत देश्मक्त आदमी हैं, आप राश्रवती भवन में चुन कर आए हैं, तो कम से कम अंग्रेजों के जमाने की कुछ वेवस्थाओं को बदल दीजे, तो क्या करना है राश्रपती भवन को छोटा कर दीजे साड़े तीन सो कमरे के घर में एक आदमी रहे ये देश के 84 करोड़ लोगों का अपमान है जिनके पास रहने के लिए घर नहीं है इस से बड़ा अपमान कुछ नहीं है एक आदमी साड़े तीन सो कमरे के घर में रहे और 84 करोड़ों लोगों के उपर छट भी ना हो रहने के लिए इस्तेश में लेकिन डॉक्टर अब्दुलकलाम पाँच साल में भी ये काम नहीं कर पाए वो साड़े तीन सो कमरे का घर अभी भी है राश्टरपती भवन के रूप उस घर में रहने वाला तो एक है उसका जाड़ू पोँचा लगाने वाले 900 करमचारी है एक आदमी रहता है 900 लोग उसकी सेवा में हाजिर है खाना खाने वाला एक है खाना बनाने वाले 24 है कपड़ा पहनने वाला एक है कपड़े धोने वाले 18 लोग है और मैंने एक दिन सोचा था कि साड़े 300 कमरे के घर में एक आदमी कैसे रह सकता है एक दिन एक कमरे में सोई, दूसरे दिन दूसरे में, तीसरे दिन तीसरे में, चौते दिन चौते में तो भी पहले कमरे का नंबर एक साल के बाद आता है राश्रुपती भवन की सुरक्षा में 900 गार्ड लगे हुए हैं दिल्ली पुलिस के 1500 जवान लगे हुए हैं अधर सिक्योरिटी फोर्सेस के एक आदमी की सुरक्षा पर इतना खर्चा राश्रुपती भवन का साल का खर्चा साड़े 300 करोड रुपए का है हिंदुस्तान के 84 करोड इतना खर्चा नहीं कर पाते पूरे साल में राश्रुपती अकेला करता है क्या जरूरत है इसकी क्यों नहीं छोटा की आजा सकता ये राश्रुपती भवन क्यों नहीं अधिकारों में कमी लाई जा सकती क्यों सुरक्षा पर इतना फाल्तु कर जाए कहते हैं जी राश्रपती विशेश है तो हम सब मूर्ख है 115 करोड हम विशेश नहीं है वो एक ही आदमी विशेश है हम सब क्या अविशेश है जो लोग राश्रपती को चुन रहे हैं वो सब ऐसे ही है साधरन और राश्रपती जिन से चुन कर जा रहा है वो विशेश हो गया और राश्रपती का ही खर्चा नहीं है प्रदान मंत्री का उप्रदान मंत्री का मानिज मंत्री का वित्य मंत्री का मंत्रियों का खर्चा हजारों करोड में है जितना विकास पे खर्च नहीं होता उत से जादा तो इन मंत्रियों और अधिकारियों पे खर्च होता है मैंने एक दिन पूरे हिसाब निकाले थे राज्य सरकारों के मंत्री, राज्य सरकारों के अधिकारी, राज्य सरकारों में MLA's केंदर सरकार के मंतरी केंदर सरकार के अधिकारी और केंदर सरकार के MPs इनका पूरा साल का खरचा तीन लाख एक्कीस हजार करोड का है और हमारे लोगों के विकास का साल भर का खरचा मुश्किल से एक लाख करोड रुपय का है लोगों पे खर्चा एक लाग करोड के कंदों पर क्या जरूरत है इसको तो उठाकर फेक देना ही पड़ेगा इस व्यवस्था को तो अब बदल देना ही पड़ेगा बहुत दर्द दिया है इस व्यवस्था ने बहुत दुख दिया है बहुत तकलीफ दी है अब जादा दिन हमसे बरदाश्ट नहीं होता क्योंकि बरदाश्ट की भी एक सीमा होती वो सीमा अब लोगों की तूट रही है धीरज लोगों का तूट रहा है अब इसलिए लोगों का संगठन बने ताकत खड़ी हो इस व्यवस्था को बदलने के लिए हम वही कोशिश कर रहे हैं भारत स्वाविमान की तरफ से और पहला प्रयास हमारा ये है कि लूट का पैसा जो नेताओं ने रखा है अपने नाम से ये भारत में वापस आए आप बोलेंगे कैसे आएगा चार रास्ते हैं इसके आने के पहला रास्ता है संसत के द्वारा प्रस्ताओं पारित कराके इस पैसे को लाया जाए संसत में प्रस्ताओं क्या कराना है एक लाइन का प्रस्ताओं कराना है कि जो धन भारत के नेताओं ने लूटा है पिछले 62-63 साल में वो धन भारत की राश्ट्रिय संपत्ती है और राश्ट्रीय संपत्ती के लिए नियम ये है कि वो राश्ट्र की बैंकों में ही रखी जा सकती है विदेशी बैंकों में रखना उसके लिए कानूनन अपराद है तो हम संसत से ये प्रस्ताव पारित कराना चाहते हैं प्रस्ताव का विरोध कौन कौन हरामी नेता कर रहा है जो विरोध करेगा पक्की बात है हरामी वही है रश्टाचारी वही है धन उसी का है वही न विरोध करेगा और कौन करेगा जब हमको पता चल जाएगा कि ये ये विरोध कर रहे हैं प्रस्ताव का तो हमारा संकल्प है कि हम उनके चुनाव छेतर में जाएंगे और उनकी सारी पोल खोलेंगे कि 20 साल पहले इनके पास टूटी साइकल नहीं थी बाब दादों का छोड़ा हुआ एक रुपिया नहीं था आज हजारों करोड इन्हों ने स्विस बेंक में रखा आया कहां से और चुनाओ छेतर में जब उनकी पोल खोलेगी छोड़ने वाले नहीं हैं हम अंग्रेजों को नहीं छोड़ा तो इनको कैसे छोड़ देंगे और इनके लिए कड़े कानून की वेवस्था है क्या होना है स्वामी जी कहते हैं कि बिजली के तार से उल्टा लटकाएंगे और नीचे आग जलाकर उसमें मिर्ची का पाउडर जोगे होगा आप और मैं जब एक साथ मिलकर खड़े होंगे तो सच होगा जब अंग्रेजों को भगाने का सपना सच हुआ जब अंग्रेजों को भगाने का सपना सच हुआ तो इन काले अंग्रेजों को भगाने का सपना सच होगा बस कुछ समय का फेर है वो दो महिने, चार महिने, छे महिने, साल, दो साल, दो साल से ज़ादा नहीं क्योंकि भारत स्वाविमान का संकल्प है कि सब कुछ दो साल में कर देना है अनंत काल के लिए इसको लटका कर नहीं रखना है संसद में अगर नेता मान जाएं प्रस्ताव पारित हो जाएं कानून बन जाएं तो स्विर्जरलेंड से ये पैसा चुपचा पा जाएगा और दूसरी बैंकों से आ जाएगा 110 लाग करोड़ और अगर संसद से नहीं हो पाया किसी कारण से तो हमारी दूसरी तयारी है और वो तयारी ये है कि अगर ये वरतमान संसद हमारे इस रास्ते में रुकावट बनती है और हमारे सपने को पूरा होने से रोकती है तो पूरी संसद भवन को हम बदल देंगे और उसमें नए नेताओं को चुन कर लेके जाएंगे जो इस काम को कराएंगे हमारी तयारी है कि देश में से साड़े तीन सो से पूने चार सो एमपीज को जिता कर लाएंगे और इस एक विशह पर संसद का प्रस्ताव पारित करवाएंगे ये भी तयारी है और इससे भी आगे की तयारी है एकतिस राजियों की विधान सभाएं रास्ते में रुकावट ना बने उन विधान सभाओं को भी बदल देंगे क्योंकि प्रजा तंत्र है लोक तंत्र है अब राजा शाही नहीं है कि राजा का लड़का भी राजा हो जाए और उसका भी लड़का राजा हो जाए कोट में एक मुकदमा आया था आपको याद दिलाता हूँ नरसिमा राओ इस देश के प्रधान मंत्री थे उनके जमाने में एक यूरिया घोटाला हुआ 133 करोड रुपए का पेमेंट किया गया यूरिया का एक प्रधाना भारत में नहीं आया जांच हुई तो पता चला 133 करोड रुपए स्वीज बेंक में जमा हो गया और जांच हुई कोई तो पता चला नरसिमा राओ के बेटे के खजाने में जमा हो गया सुप्रीम कोट ने आदेश दिया कि जिसके खजाने में ये पैसा है उसकी गिरफतारी की जाए तो प्रधान मंतरी के बेटे की गिरफतारी हुई और वो जेल गया और आज भी जेल में है दूसरा आदेश सुप्रीम कोट ने दिया कि जिनके खजाने में ये पैसा है वो पैसा राष्ट की संपत्ती है उनकी व्यक्तिकत नहीं है वो पैसा वापस लाया जाए तो यहां से अधिकारियों की टीम गई सुर्जलेंड की बैंकों से 130 करोड रुपए निकाल कर सुप्रीम कोट में जमा किया गया अगर यूरिया घोटाले का पैसा वापस आ सकता है तो चारा घोटाले का भी आ सकता है बोफोर्स घोटाले का भी आ सकता है सारे घोटालों का पैसा वापस आ सकता है तो हम सुप्रीम कोट में सुप्रीम कोट के फैसले की याद दिलाते हुए ये काम करवाएं और एक चौथा रास्ता है हमारे पास अंतर राश्ट्री अदालत में सुर्जर लेंड के खिलाफ हम मुकदमा करें क्योंकि सुर्जर लेंड ने बड़ा अत्याचार किया है उन सब देशों के उपर जिनका पैसा उन्होंने अपने यहां रखा हुआ है आप जानते हैं कितने चालाक लोग हैं ये सुर्जर लेंड की बैंकों में जहां ये पैसा जमा होता है वो बैंक उस पर ब्याज नहीं देते जमा करने वालों को उल्टा जो जमा करता है उससे सर्विस चार्ज लेते और उस पैसे को सुर्जर लेंड की सरकार दूसरे देशों को करजे में बांट देती है और उस पर ब्याज लेकर अपना धंदा चलाते रहते हैं इतने चालाक लोग उनकी इस चालाकी को दुनिया में एक्सपोज करने की जरूरत है क्योंकि भारत जैसे पचास देशों के भरष्टाचारी लोगों का पैसा उनके यहां जमा है उन पचासों देशों को हम इकठा करेंगे उनकी तरफ से अंतराश्री अदालत में मुकदमा करेंगे और उस मुकदमे के फैसले के आधार पर इस पैसे को वापस लेंगे आप बोलेंगे ऐसा कभी हुआ है अभी हुआ है एक उधारन बताता हूँ अमेरिका नाम का एक देश है बराक ओबामा नाम का वहाँ एक राश्रुपती चुन के आया उसने ये काम किया बराक ओबामा ने अमरीका के 4490 भरष्ट नेताओं का पैसा जो स्विस बैंक में पढ़ा था उसको वापस मंगा लिया अभी थोड़े दिन पहले उसके लिए बराक ओबामा ने अपनी संसद में एक ही प्रस्ताव पारित किया था कि अमरीका के इतिहास में जिन नेताओं ने ये पैसा लूट कर विदेशी बैंकों में रखा है वो अमरीका की संपत्ती है और सुड़लेंड की सरकार ने 470 अरब डॉलर अभी अमेरिका को वापस दिया है तो अगर अमेरिका ये कर सकता है तो भारत क्यों नहीं कर सकता अंतर इतना ही है कि अमेरिका में एक बराको मामा आ गया है भारत में बराको मामा कोई आ जाएगा आने वाले समय में क्योंकि भारत माता की विशेशता है कि जब जरूरत पढ़ती है ऐसे सपूतों को जनम देती है ये धरती जरूरत पड़ी तो सरदार पटेल को जनम दे दिया जरूरत पड़ी तो भगत सिंग, उधम सिंग को जनम दे दिया जरूरत पड़ी तो जहांसी, राणी, लक्ष्मिवाई को जनम दे दिया अब फिर जरूरत है तो फिर ऐसा कोई सपूत निकलेगा और करेगा इस काम को ये विश्वास हमें है और ये पैसा आएगा हम तो कई बार ये भी सोचते हैं कि हम चाहें तो दादागिरी करके भी इस पैसे को ला सकते हैं सारे कानून एक तरफ दुनिया में है मुझे तो कभी कभी एक मजाक सूचता है आपको कहने के लिए आप इस पे हसे नहीं बैठ जाएए चुकचाप थोड़ी देर में बात करिए कि भारत वासी अगर इकठे हो जाएं सब के सब और इकठे हो के पेशाप भी कर देंगे तो सुट्जरलेंड बह जाएगा इतना छोटा सा देश आर्मी नहीं है सुट्जरलेंड के पास आपको मालूम है पुलिस नहीं है नेवल फोर्स नहीं है एर फोर्स नहीं है कुछ नहीं है आप चाहें तो दादागिरी करके सारा पैसा ला सकते हैं और हम अकेले दादागिरी नहीं करेंगे, पचास देश खड़े हो जाएंगे, भागेगा कहां सुर्जरलेंड, जाएगा कहां, बेंके तो इसी दुनिया में हैं उनकी, और अब इतना आसान है ये काम करना, अंतर राश्विय संस्ता है, युनाइटेड नेशन, उसने प्रस् खाते एक ही हैं, ये नई जानकर ही अभी आई है, युनाइटेड नेशन्स ने बताया, और युनाइटेड नेशन्स आतंकवाद के खिलाब बड़ा अभियान चला रहा है, तो युनाइटेड नेशन का कहना है कि वो सारे नेता आतंकवादी हैं, जो धन को अपने अपने से लूट कर जमा कर रहे हैं स्विस बैंक में बस अंतर इतना है कि यह आर्थिक आतंकवादी हैं वो राजनेतिक आतंकवादी तो United Nation मदद करने को तैयार है हमारी हो सकता है इश्वर की कोई योजना है वरना इतनी अनुकूलता कभी नहीं होती और इश्वर की उस योजना में हम तो निमित मात रहें करवाने वाला और करने वाला तो कोई और है वो चाहता है कि भारत माता सुझलाम सुफलाम बने वो चाहता है कि भारत माता समरुदशाली बने वो चाहता है कि भारत माता फिर से विश्व गुरू बने वो चाहता है कि भ आने के बाद क्या करना है उसकी पूरी योजना हमने बनाई है पूरा ब्लूप्रिंट तयार किया है भारत स्वाविमान की तरफ से थोड़े दिन में हम देश के सामने वो जारी करें उसके कुछ बिंदू आप से जरूर कह सकता हूँ सबसे पहला हम क्या करेंगे ये 110 लाक करोड आएगा इसमें से सबसे पहला खर्चा करेंगे गाउं में उद्योग और व्यापार का विकास करने के लिए गाउं में कोई उद्योग नहीं है जो भी उद्योग है शहरों में है इसलिए गाउं के लोग भाग कर शहर आते हैं और अपने जीवन जिन्दगी में हमेशा दुख पाते हैं हम चाहते हैं कि गाउं में उद्योग लगें आप बोलेंगे क्या उद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् और फिर सूत से कपड़ा बुनने का काम भी गाओं में हो सकता है क्योंकि कपड़ा बुनने में भी बिजली नहीं लगती पानी नहीं लगता वो हाथ का ही खेले पूरा और एक दिन मैंने हिसाब निकाला कि दो लाक गाओं में सूत बनना शुरू हो जाए उस सूत का कपड़ा बनना शुरू हो जाए वो कपड़ा पहनना हम शुरू कर दें तो इसके लिए भारत स्वाविमान ने पहला कदम उठाया कि भारत स्वाविमान के सभी कारिकरताओं को ह हाथ से बना, हाथ से बुना, खादी का कपड़ा अब पहनना ही होगा, क्योंकि परम पुझनिय स्वामी जी ने खुद खादी पहनना अब शुरू कर दिया है। हम दूसरों से कहें, तो पहले हम करें। और ये काम जब हम शुरू करेंगे, तो करोडों हिंदुस्तानी हमें देख कर शुरू करेंगे। खादी की बिक्री अभी पूरे देश में सिर्फ एक करोडों लोगों के द्वारा होती है, वो 2 करोड हो जाएं, 5 करोड हो जाएं, 10 करोड हो जाएं तो रोजगार उतना ही बढ़ता जाएगा मैंने एक दिन हिसाब निकाला 15 करोड वोगों को रोजगार गाओं में ही मिल सकता है खाली खादी का कपड़ा पहनने और उसका उप्योग करने माथचा ये एक बड़ा उद्योग हर गाओं में हो सकता है दूसरा उद्योग क्या हो सकता है हर गाओं में सरसों पैदा होती है तिल पैदा होता है नारियल पैदा होता है मने तेल की विवस्था सारी गाओं में हो सकती है जहां सरसों पैदा हो सकती है वहां तेल निकल सकता है जहां नारियल पैदा होता है वहां तेल निकल सकता है तो तेल निकालने के सारे केंद्र गाउं में ही चलेंगे शहर में आकर तेल बिकेगा आप बोलेंगे तेल कैसे निकालते हैं पुराने जमाने में कोलू होता था ना से तेल निकलता था अभी भी हो सकता है बैल की विवस्था करनी पड़ेगी और बैल की विवस्था करने के लिए गाय को जिंदा रखना पड़ेगा बस इतनी सी बात है बैल तो अभी भी हो जाएंगे कोलू तो अभी भी चल जाएंगे और कोलू का निकाला हुआ तेल हजार गुना क्वालिटी में अच्छा होता है ये जो मशीन से निकाले हुए तेल की तुलनाम क्योंकि मशीनों से जो तेल निकलता है उसमें बिजली इस्तेमाल होती है घरशन बहुत तेज होता है तेल की सारी पॉस्टिकता उसमें जल जाती है क्योंकि तापमान बड़ा हो जाता है कोलू से धीरे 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 तेल निकलता है उसकी पॉस्टिकता बरकरार रहती है और हमने तो परिक्षन कर लिया है कोलू का तेल कोई भी आदमी खाए कभी हरट टेक होने की संभावना नहीं कभी ट्राइगलिसराइट्स बढ़ने की संभावना नहीं कभी कॉलिस्ट्रोल बढ़ने की संभावना नहीं क्योंकि उस तेल से HDL बढ़ता है और ये बाजार वाले तेल से LDL और VLDL बढ़ता है LDL VLDL खतरनाक है HDL तो जरूरी है इसलिए कोलू के तेल की विवस्था हर गाओं में होगी तेल का बाजार 56,000 करोड का है और इस बाजार में हम हिंदुस्तान के लाखों गाओं को लगा सकते हैं फिर इसी तरह से घी है देशी गाए का घी, भैस के दूद का घी ये सब गाओं में निकालने का काम हो सकता है घी निकालना ऐसी कौन सी टेक्नॉलजी है जो किसी को नहीं मालू दूद को दही बनाओ, दही का मठा बनाओ, मक्षन निकालो, गरम करो, घी बनाओ यूरोप में किसी को नहीं आता ये हमें तो आता है घर-गर में आता है तो घी निकालने का उद्योग, तेल का उद्योग, सूत का उद्योग, सूती कपड़े का उद्योग फिर गाओं में गेहूं पैदा होता है, गेहूं से आटा हर गाओं में बन सकता है चक्की हाथ की अगर चलवादे हिंदुस्तान के करोडों घरों में तो आटा जो तैयार होगा उससे ज़्यादा पॉस्टिक आटा मिल नहीं सकता आपको जिन माताओं ने चक्की का पिसा हुआ आटा खाया है किसी भी मा को बच्चे का जनम करने के लिए सरजरी नहीं करानी पड़ी है सिजेरियन नहीं कराना पड़ा है ये हमारा इतिहास है आजादी के बाद का चक्की चल सकती है क्यों नहीं चल सकती है और चक्की चलाके हम अपने पेट कम कर सकते हैं शुद्ध आटे की पूर्थी हो सकते इसी तरह से भारत में 90,000 गाउं हैं जहां आलू पैदा होता है तो जिन गाउं में आलू पैदा होता है वहां आलू का चिप्स बनाने का उद्योग चल सकता है 65,000 गाउं में टमाटर पैदा होता है इस देश में जिन गाउं में टमांटर पैदा हो सकता है वहां टमांटर की चटनी बनाने का उद्योग हो सकता है लाग से जादा गाउं है जहां आम की बिन बिन किसमें पैदा होती है आम का अचार बनाने का काम उन सब गाउं में हो सकता है पापड है बड़ी है ये सब बनाने का काम गाउं गाउं में हो सकता है तो ये सौ तरह के उद्योग गाउं में हमें लगाने हैं अब इन उद्योगों को लगाने के लिए पूजी चाहिए ये पूजी उस पैसे में से हम निकालना चाहते हैं जो स्विस बैंक से वापस आए और ये उद्द्योगों को लगाने के बाद जो बचेगा पैसा उसमें हम बिजली की विवस्था करना चाहते हैं बारत में लगबग धाई लाग गाओं हैं जहां बिजली अभी चाहिए हमने उसकी योजना बनाई हैं दस-दस गाओं के छोटे समूँ बनाएं और एक मेगावाट का छोटा बिजली घर बनाएं जिसमें बिजली की खपत हो पूरी की पूरी बिजली का नुकसान हो कम से कम अभी हमारे देश में क्या होता है बिजली बनती है 1000 मेगावाट के पावर स्टेशन पंदर सो मेगावाट के पावर स्टेशन अब 1000 मेगावाट की बिजली बनाएंगे तो उसका वोल्टेज 11, 12, 13,000 पर होगा अब 11,000 वोल्टेज को इस्तेमाल तो कर नहीं सकते घरों में तो step down करना पड़ता है और 110 वोल्ट तक लाने के लिए सारी उर्जा को नश्ट करना पड़ता है Fall 2 में हमारी 35 प्रतिशत बिजली बरबाद होती है इस बरबादी को हम रोकना चाहते हमारा ये कहना है कि घरों में इस्तेमाल होने वाली बिजली जो 110 वोल्ट की है उसके लिए छोटे पावर स्टेशन हो कारखानों में इस्तेमाल होने वाली बिजली जो हाई वोल्टेज की है उसके पावर स्टेशन अलग कर दो दोनों को अलग अलग करो डिसेंट्रलाइज करो तो फाल तू बिजली खराब न हो और जितनी बिजली हम बचत करेंगे वो ही पैदा हो जाएगे और एक मेगा वाट के बिजली घर को बनाने में साड़े चार करोड का खर्चा आता है एक लाख बिजली घर भी हम लगाएंगे तो साड़े चार लाग करोड का खर्चा है और हमारे पास 110 लाग करोड का फंड है हो सकता है फिर सड़क बनाने का काम हो सकता है फिर हॉस्पिटल हर गाउं में हो डॉक्टर हर गाउं में हो दवा हर गाउं में मिले मैंने तो एक दिन सोचा था कि भारत के एक एक गाउं के पास इतना पैसा हो सकता है कि वो IPS पुलिस अधिकारी को गाउं का चौकीदार बना के रख सकते हैं इतना पैसा एक एक गाउं के पास हो सकता है इस पैसे सिब विकास करेंगे हम और मैंने एक दिन ये सब हिसाब जोड़ा तो पता चला कि मातर पचास लाख करोड रुपए में भारत का हर गाउं सोने का गाउं हो जाएगा स्वर्ग जैसा गाउं हो जाएगा मातर पचास लाख करोड के खर्चेब और है हमारे पास 110 लाख करोड तो जो 60 लाग करोड बचेगा उसको भारत माता के नाम से एक फिक्स डिपॉजिट में जमा कर देंगे तो साल का ब्याज 6 लाग करोड का आ जाएगा किसी को टैक्स लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी और इस देश की पूरी अर्थ व्यवस्था को जीरो टैक्स बने अंग्रेजों ने जो टैक्स लगाए हैं वो अब हम नहीं लगाएंगे कोई टैक्स की जरूरत ही नहीं है क्योंकि टैक्स से जितना पैसा आता है वो तो विदेशी पैसे को भारत में ले आएं उसके ब्याज से ही आ जाता है जरूरत क्या है और टैक्स जैसे ही खतम होंगे महगाई अपने आप खतम हो जाएगा आपको एक छोटी सी कलपना देता हूँ 100 रुपई की चीज आपको आराम से 30 रुपई में मिल जाएगी अगर सारे टैक्स खतम हो जाएगा 50 रुपई लीटर का जो पैट्रोल है ना ये 12-13 रुपई लीटर में मिल जाएगा आपको 35 रुपई लीटर का डीजल है 7-8 रुपई लीटर में मिल जाएगा टैक्स खतम होने के बाद रसोई गैस का सिलिंडर जो साड़े 300 का है वो 45 रुपई का मिल जाएगा आपको बस में आना और जाना करते हैं अगर ग्वालियर से कहीं जाएं 100 रुपए का टिकेट लगे 30 रुपए में ही पहुँच जाएंगे रेल में भी वही होगा हवाई जाज में भी वही होगा आपके बच्चे पढ़ते हैं इंजिनिरिंग में मेडिकल में सबका खर्चा 70 प्रतिशत कम हो जाए मेंगाई 70 प्रतिशत एक दिन में खतम हो जाएगा टेक्स विवस्था को हटाते अब मेंगाई खम होगी तो गरीबों के लिए रास्ते खुल जाएंगे आराम से उनकी जिन्दगी वो बिता पाएंगे और एक बड़ा काम होगा इंकम टेक्स खतम जैसे ही होगा सारा काला धन इस देश में सफेद हो जाएगा एक जटके अभी 36 लाग करोड का काला धन इस देश में है जो बंद पड़ा है तिजोरियों में फिर जब वो सफेद हो जाएगा तो कोई उसको तिजोरियों में नहीं रखेगा सारा धन बाहर आ जाए या तो लोग बैंक में जमा करेंगे या उसको खर्चे में डालेंगे या उससे उद्द्योग और व्यापार करेंगे तीनों ही स्थती में पैसा बाजार में घूमेगा और 36 लाग करोड अगर हमें मिलता है एक जटके में तो कटोरा लेकर भीक मांगने भारत को किसी देश के दरवाजे जाना नहीं पड़ेगा देश का सारा विकास स्वावलम भी होगा स्वदेश होगा तीन कारण है सबसे बड़ा कारण ये है कि नोट जितना बड़ा उसके नकली होने की संभावना उतनी बड़ी पाकिस्तान से नकली नोट आते हैं आप जानते हैं 15 से 20 प्रतिशत करेंसी हमारी नकली हो चुकी है ये सरकार कहती है हर साल पाकिस्तान 18-20 हदार करोड की नकली करेंसी हमारे देश में डाल देता है और जब भी नकली करेंसी पकड़ी जाती है तो 1000 के नोट 500 के और 100 के नोट पकड़े जाते हैं 50 का नोट आज तक नहीं पकड़ा गया जानते हैं क्यों एक बार मैंने एक CBI या दिकारी को पूछा था कि जब पाकिस्तानी एजेंटों को आप पकड़ते हैं नकली नोट के साथ तो उनसे पूछने में क्या पता चलता है तो उनका ये पता चलता है कि 1000 का नोट बनाना आसान है 500 का भी आसान है 100 का भी आसान है 50 का नोट बनाने में 53 रुपया खर्च हो जाता इसलिए पाकिस्तान नहीं बनाता 20 का नोट बनाने में 25 खर्च हो लेते हैं इसलिए पाकिस्तान नहीं बनाता उसका पाकिस्तान का उद्देश हजार पांसो सौ के नोट बनाके नकली निस देश में डलवाना तो 1500 सौ के नोटी बंद कर दो देखें पाकिस्तान क्या करता तो नकली करेंसी कम हो जाएगी दूसरा फाइदा है कि रिश्वत कौन देगा फिर अभी 10 करोड की रिश्वत देनी है तो 1000-1000 के नोट ब्रीफ केस में भर के दे आते हैं फिर 10 करोड की रिश्वत देनी है तो ट्रक भरके ले जाना पड़ेगा कौन देके आएगा देखें और कौन ले लेगा वो भी देखें रिश्वत खोरी कम हो जाएगी ब्रश्टाचार कम हो जाएगी और सबसे गंभीर बात यह है कि जब 84 करोड लोगों की एक दिन की आमंदनी 20 रुपए है इसका माने 84 प्रतिशत हमारी करंसी 20 रुपए ही चाहिए हमको हजार की क्यों करंसी चाहिए 84 करोड लोगों ने हजार का नोट नहीं देखा है अपनी जिन्दगी में क्यों उनको हजार का नोट पकड़ाना उनको 20 की जरूरत है वो ही चाहिए तो करंसी हमें छोटी रखने और एक काम हम करना चाहते हैं अंग्रेजों के जमाने के बनाए हुए अर्थवे वस्था के जो कानून है एक कानून है किसानों के लिए जो इस देश में लगा हुआ है वो ये कि कोई भी किसान अपनी फसल का भाव खुद तेह नहीं कर सकता सरकार के अधिकारी तेह करते है किसान अखेला है जो अपनी चीज़ का भाव तेह नहीं करता बाकी सब लोग अपनी चीज का भाव तै करते जूता बनाने वाला भी जूते का भाव खुद तै करता है मुझे यही कीमत पर बेचना किसान नहीं कर पाता क्योंकि अंग्रेजों का कानून है अग्री कल्चरल प्राइस कमीशन एक वो कानून हम बदलना चाहते है किसान को अधिकार देना चाहते है कि वो अपनी फसल का भाव खुद तै करे और फसल के भाव के निर्धारण में जो मानक है वो बदलना चाहते है अभी फसल का भाव जब तै होता है न जमीन की कीमत उसमें जोड़ी ही नहीं जाती जबकि वो जमीन करोड़ों रुपई की होती है अगर आप कहीं जमीन खरीदें उद्योग चलाएं बैंक से करज लें तो बैंक का ब्याज आप जोड़ लेते हैं किसान बिचारा वो भी नहीं जोड़ पाता क्यों नहीं जुड़ना चाहिए जैसे ही जमीन की कीमत आप जोड़ना शुरू करेंगे फसल का भाव बढ़ जाएगा किसान को ज़्यादा पैसा अपने आप मिल जाएगा इसी तरह के हम कुछ कानून और भी बदलना चाहते हैं हिंदुस्तान में अंग्रेजों के बनाई हुए नियाए के कानून ने IPC, CRPC, CPC नहीं बदलना चाहते हैं क्योंकि IPC, CRPC, CPC की विवस्था ये है कि साड़े तीन करोड मुकदमे चल रहे हैं फैसला नहीं आ रहा है एक बार सुप्रीम कोट के एक Chief Justice महोदे को मैंने पूछा कि साड़े तीन करोड मुकदमों का फैसला कब आएगा तो नहीं का अंग्रेजों के कानून अगर ऐसे ही चलेंगे तो साड़े तीन सो साल में फैसला आएगा ना वादी जिन्दा रहेगा ना प्रतिबादी जिन्दा रहेगा राजा था चंदरूप्त विक्रमा देती बड़ा न्याय प्रिय था उसके दरवार में एक मुकदमा आया दो माताएं थी एक बेटा था एक मा कह रही थी मेरा बेटा है दूसरी कह रही थी मेरा बेटा है दोनों जगड रही थी राजा ने का तलवार लियाओ आदा आदा काट दो आदा इसको दे दो आदा इसको दे दो जैसे ही तलवार आई तो असली माँ चिलाने लगी नहीं नहीं इस बेटे को दूसरी माँ को दे दो कम से कम जिंदा तो रहेगा राजा समझ गया कि असली माँ यही है जो कटते हुए नहीं देख सकती अपने बच्चे को तो नकली माँ से बच्चा छीन कर असली माँ को दे दिया पूरे मुकदमे का फैसला दो मिनट में हो गया यह है भारती नियाए विवस्था अब इसी मुकदमे को आप CRPC, IPC और CPPC में लेके आजाओ अंग्रेजी नियाए विवस्था में मैं आपको विनमरता पूरवक कह सकता हूँ तीस साल केस चलता रहेगा फैसला ही नहीं हो पाएगा असली माँ कोने नकली माँ कोने हो सकता है दोनों माताएं मर जाएं तो भी मुकदमा चलता ही रहेगा चलता ही रहेगा चलता ही रहेगा यह है अंग्रेजी नियाए विवस्था हमको यह नहीं चाहिए अंग्रेजी नियाए विवस्था हमको चाहिए तुरंत नियाए मिले और नियाय मिले, फैसला ना हो केस का डिसीजन नहीं करना है जज्मेंट देना है इसके लिए नियाय विवस्ता है फैसले करने के लिए नहीं है अब फैसला और नियाय में अंतर जानते हैं क्या है एक और उधारण से समझाता हूँ एक कानून है हमारे देश में वो ये कहता है कि गाय को डंडे से मत मारो मारोगे तो जेल हो जाएगी Prevention of Animal Crueality Act डंडे से मारो जेल हो जाएगी लेकिन उस साइ गाय की गर्दन काट दो और एक-एक मास की बोटी बेच दो उसकी कुछ नहीं होगा क्योंकि मास बेचने के लिए कतल खाना खोलने का इस देश में सबको अधिकार है अब गाय को डंडे से फीटो तो जेल हो जाएगी गर्दन से काटो तो मीट एक्सपोर्ट का आपको लाइसेंस मिल जाएगा ये न्याए ये तो अन्याए है बच्चे को जन्म लेने से पहले गर्वों में मार डालो तो गर्वपात है जन्म लेने के बाद मारो तो 302 का केस बनता है फासी हो जाती है और गर्वपात में मार डालो तो कुछ नहीं ये न्याए हमारे देश में एक कानून है बलातकार के खिलाफ फंग्रेजों के जमाने से चला रहा है वो कानून क्या है किसी भी माँ बहन बेटी का बलातकार हो तो माँ बहन बेटी को सिद्ध करना पड़ता है कि बलातकार हुआ या नहीं जिसने किया उसको कुछ सिद्ध नहीं करना पड़ता है ये नहीं आए क्या करें इस व्यवस्ता को खतम करना है इसको तो चलाना नहीं है रखना नहीं है एक बिना परिणाम क्या हो रहा है कि जब बलातकारियों को सिद्ध नहीं करना है कि उन्होंने क्या किया जिसके उपर घटना घटित हुई है उसको सिद्ध करना है तो सारे बलातकारी छूटने ही वाले है और इस हिंदुस्तान में सौ बलातकार के मुकदमे दर्ज होते है तो पांच को ही सजा होती है 95 छूट जाते है वो दुबारा किसी मा बेहन बेटी की इज़त को तार-तार करते है ऐसा नयाय हमें नहीं चाहिए हमें संपूर नयाय चाहिए इसकी व्यवस्था हम लाना चाहते है इसी तरह हम सिक्षा व्यवस्था को बदलना चाहते है हमारी आज की सिक्षा व्यवस्था मैकॉले के समय की बनाई हुई है बहुत पुरानी है मैकॉले ने अंग्रेजों के गुलामी के तंत्र को मजबूत करने के लिए कुछ कलर्क पैदा करने हैं इसके लिए ये सिक्षा व्यवस्था लाई थी मैकॉले ने खुद अपने ड्राफ्ट में लिखा है कि गुलामी की व्यवस्था को पक्का करने के लिए अंग्रेज सरकार और भारतवासियों के बीच पुल का काम करने के लिए कुछ कलरकों की जरूरत है इसके लिए उन्होंने ये लाया इंडियन एजूकेशन एक्ट अब वही हम क्यों चला रहे हैं आज़ादी के 62-63 साल के बाद हमें तो गुलाम नहीं पैदा करने हमें तो कलरक पैदा नहीं करने हमें तो वैज्जयानिक चाहिए इंजिनि diameter चाहिए डॉक्टर चाहिए Charted accountant चाहिए और दिमाग से चाहिए इसलिए सिक्षा व्यवस्था बदलनी है और सिक्षा व्यवस्था की भाषा भी बदलनी है हम अभी अंग्रेजी में पढ़ते और पढ़ाते हैं जो दुनिया का कोई देश नहीं करता आज़ादी के बाद कोई भी देश ने गुलामी की भाषा को अपने हां नहीं ढोया भारत को छोड़ कर सबी देशों ने अपनी मात्र भाषा लाई अपने देश चोटे चोटे देश हैं डेनमार्क नाम का बिलकुल पिद्दी सा देश है हमारे हिंदुस्तान के किसी महले के बराबर का है इतनी ही आवादी है उस डेनमार्क की वो देश इतना छोटा होकर अपनी पूरी पढ़ाई Danish में कराता है Engineering Danish में होती है Medical Science में Danish में है सारा काम वहाँ वो मात्र भाशा में कराता है तो हम 115 करोड की आवादी के देश अपनी मात्र भाशा में काम क्यों नहीं कर सकते हम Engineering क्यों नहीं पढ़ा सकते Medical की पढ़ाई हिंदी में क्यों नहीं हो सकती Management की पढ़ाई हिंदी में क्यों नहीं हो सकती Chartered Accountancy की पढ़ाई हिंदी में क्यों नहीं हो सकती तो कुछ लोग कुतरक देते हैं कि हिंदी में शब्दों की कमी है ऐसी कोई कमी नहीं है डैनिश भाषा के पास तो बिल्कुल शब्द नहीं है उससे तो हजार गुना जादा हमारे पास है शब्दों की कोई कमी नहीं है शब्द कोश की कोई कमी है हमारे पास परियाप्ट शब्द हैं अंग्रेजी से जादा शब्द हैं हमारे पास अंग्रेजी तो भाषा शताबदी से आई है उसके पहले तो कोई जानता नहीं उनका इतिहास क्या है दुनिया बर के देशों से खिचडी बना के एकटी की हुई है उन्होंने लेटिन से कुछ ले लिया जर्मन से कुछ ले लिया फ्रेंच में से कुछ ले लिया इटेलियन में से ले लिया इस से ले लिया और बना दिया हमको तो ये नहीं करना पड़ा संस्कृत में ऐसा घालमेल करने की जरूरत नहीं पड़ी कभी इस देश को करोनों साल से और जितना ज़्यादा शब्द संस्कृत में हो सकते हैं दुनिया की किसी भाषा में संभव नहीं है क्योंकि शब्द रूप और धात रूप यही एक भाषा में है करोणों शब्द अंग्रेजी में तो अकाल है शब्दों का एक शब्द है सन, S, U, N वो अकेला ही है दूसरा ही नहीं सूरज को बोलने का सन के अलावा दूसरा शब्द नहीं अंग्रेजी के पास और हम अगर संस्कृत और हिंदी की बात करें तो दिनकर, दिवाकर, रवी, भासकर, मारतंड, 84 शब्द हैं हमारे पास एक शब्द हैं अंग्रेजों के पास मून, वो अकेला है, इकलोता है और हम चंद्रमा के अगर शब्दों की गिंती शुरू कर दें तो वो 62, 63 है एक शब्द है उनके पास वाटर, पानी और वो पानी चाहे नदी का हो चाहे नाले का हो चाहे तालाप का हो चाहे कहीं का हो एक ही है वाटर हमारे पास तो हर जगे के पानी के लिए अलग शब्द है वहाँ पाठिक्रम भी बहुत आसानी से बन सकते हैं पढ़ाये जा सकते हैं इसलिए हमें तो अंग्रेजी को छोड़ना ही है और ऐसे ही छोड़ना है जैसे अंग्रेजों को छोड़ा था अंग्रेजों को छोड़ दिया तो उनकी अंग्रेजी को छाती से क्यों लगा के घूमे जरूरत क्या है हमें तो नहीं जरूरत है आप बोलेंगे जी अंतर राश्री व्यापार करना है तो अंग्रेजी की जरूरत है कुछ जरूरत नहीं है जापान बिना अंग्रेजी जाने सीके समझे अंतर राश्री व्यापार करता है जापान का प्रधान मंत्री भी अंग्रेजी नहीं जानता चपरासी भी अंग्रेजी नहीं जानता सारी दुनिया में उनका माल बिकता है बिना अंग्रेजी के तो हमारा क्यों नहीं बिकेगा रूस बिना अंग्रेजी के इतना व्यापार कर सकता है जर्मनी बिना अंग्रेजी के इतना व्यापार कर सकता है आपको मालूम है इंजिनिरिंग के सबसे अच्छे सामान दुनिया में जर्मनी के ही है और वो बिना अंग्रेजी के कर रहा है फ्रांस वाले बिना अंग्रेजी के अपना काम चला सकते है नीदरलेंड वाले बिना अंग्रेजी के काम चला सकते है तो हं भी चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है हम पर, अपनी भाशा पे स्वाबिमान और गौरव करनी की बात है कमी कुछ नहीं है हमारी भाशा मुझे तो दुक होता है कि हम हंदुस्तानी अंग्रेजी के चक्कर में फसके ना तो हिंदुस्तानी रह गए ना अंग्रेज बन पाए बीच में हो गई खिचली हमारी कुछ आजकल अंग्रेजी पढ़े लिखे अधकचरे लोगों के घरों में जब मैं जाता हूँ तो बड़ी हास्यास्वद इस्तधी देखता हूँ पिता जी का नाम राम दयाल माता जी का नाम गाहित्री देवी बेटे का नाम टिंकू अब राम दयाल और गाहित्री देवी का टिंकू कहां से आ गया यही समझ में नहीं आता है और जिनोंने बेटे का नाम टिंकू रखा उनसे पूछता हूँ तुमको मालूम है टिंकू का अर्थ क्या है तो उनको नहीं मालूम टिंकू का अर्थ होता है आवारा लड़का जो बाप की ना सुने मा की ना सुने वो अंग्रेजी में टिंकू होता है यहां अच्छे खासे लड़के को टिंकू टिंकू बोल बोल के आवारा बना रहे हैं क्या मूर्ख लोग हैं इस देश में? पढ़े लिखे बेटी का नाम डिंपल, ट्विंकल, बबली, डबली, बबलू, डबलू, क्या मतलब है? बबलू, डबलू, डिंकल, टिंपल के लिए अंगरेजी में बात करते हैं अंगरेजी अंगरेजी आती shouldn't उनको जितने लोगों को अंगरेजी बोलते मैंने सुना है निन्याइव। प्रतिशत गलत व्याकरण और गलत उचारण का उभीग करते हैं फिर भी रॉम झढने के लिए बोलते रहते हैं, शब्दों का अर्थ नहीं मालूं, फिर भी बोलते रहते हैं, कभी-कभी चला जाता हूँ, किसी के घर में तो कहते हैं, ओ, राजीव दिख्षित, she is my missus, तो मैं पूछता हूँ, really, she is your missus, क्योंकि उनको missus का अर्थ ही नहीं मालूं, बोल रहे हैं, missus, हैं, हर सब्विता की अपनी कोई विशेष्टा होती है, ऐसे ही अंग्रेजों की एक विशेष्टा है, और वो विशेष्टा है, extra marital affairs, पर इस्त्री गमन, पर पुरुष गमन, इंग्लेंड में कोई ऐसा नहीं मिलेगा, पुरुष जिसके 20-30 महिलाओं से कम से संबंद रहे हो, और एक महिला नहीं मिलेगी, जिसके 20-30 पुरुष से कम से संबंद रहे हो, वो एक से संतुष्ट होई नहीं सकते, उनको 20-20 यों लगते हैं, मेरे बहुत दोस्त हैं, यू कि भरोसा ही नहीं है दोनों को एक दूसरे पर क्योंकि शादी होती ही नहीं है आत्मा से वह तो शरीर से होती है आत्मा को तो मानते नहीं न वो आपको मालूम है वो मानते नहीं कि आत्मा कोई चीज है वो तो कहते हैं शरीर है और शरीर का आनंद है मिले तो ठीक नहीं मिले त तो जिन देशों में इस्तरी पुरुशों के बीसियों संबंद बनते हैं वहां पर मिस्टर एंड मिस्स शब्द उपजे और इनका अर्थ क्या है मिस्स का मतलब होता है धर्म पत्नी को छोड़ कर कोई भी वो इस्तरी जिसके साथ आप रात बिस्तर में बिता सकते हैं वो मिस्स होती है तालीमत बजाईए ऐसे और मिस्टर का माने है वो पुरुश जो पती को छोड़ कर है जिसके साथ आप बिस्तर में रात बिता सकते हैं यह है मिस्टर और मिस्स यहाँ धरम पत्नी जो अगनी को साक्षी मान कर आपके घर में आई है आप उसको मिसिस बनाने में लग गए अकल नहीं है कुछ समझ नहीं है हमको एक बहुत खराब शब्द अंग्रेजी का जो किसी भाषा में नहीं है हो भी नहीं सकता मैडम जानते हैं मैडम का अरत क्या है उसको मैडम कहते है रंडी घर को चलाने वाली जो मुखिस अंचालिका है उसको मैडम कहते है और यहां हमारी सम्मान जनक मा बहन बेटियों को मैडम मैडम बोल के हम कहते रहते अकल नहीं है समझ नहीं और मा बहन बेटियां भी कहती है मैडम बोलो मुझे समझ तो लो पहले कि मैडम का अर्थ क्या है ये अधिकच्रा ग्यान हमारा अंग्रेजी अगर ठीक से जानी होती, समझी होती, पड़ी होती, अंग्रेजी का इतिहास पढ़ा होता, शब्दों का इतिहास पड़ा होता कहां से ये शब्द निकले हैं क्यों निकले हैं हर एक शब्द के पीछे कोई इतिहास है और उनकी कोई सामाजिक और सांस्कृतिक व्यवस्था है उसमें से वो शब्द पैदा होते हैं एक शब्द आया father in law और दूसरा mother in law ये ससुर नहीं होता वो कोई दूसरी चीज़ है उनके आपको मालούμε में शादी वहाँ contract है आत्माओं का संबने नहीं है और हर contract कानून से बना हुआ होता है इसलिए father in law है इसलिए mother in law है इसलिए brother in law है इसलिए sister in law है क्योंकि ये सब contract से बने हुए हैं और contract law से बंदा हुआ है भारत में ये नहीं है हमारे यां तो ससूर और सास माता पिता के समान है आत्मा से हमारा बंदान है हम मूर्खों के मूर्ख फादर इल्लो बताते रहते हैं ये ससूर है फादर इल्लो जीब भटती है हमारी ससूर कहने में और फाद निल्लो केने में गर्व मूर्खों के मूर्ख हैं सच में मेरा यही कहना है अंग्रेजी इस्तेमाल करो तो पूरी तरह से जान लो समझ लो फिर इस्तेमाल करो तो अपनी मूर्खता पे हसी तो नहीं आए कम से कम मूर्खता करो तो समझ के करो और जब समझ नहीं है तो फसना क्यों उसमें कुछ ऐसे मूर्खता की चीज़ें हैं अंग्रेजी में P.U.T. Put beauty put और अगर beauty but तो P.U.T. Put C.U.T. Cut beauty but तो P.U.T. Put क्यों नहीं होना चाहिए बताए और अगर P.U.T. Put तो beauty but और C.U.T. Put क्यों नहीं होना चाहिए कोई उत्तर नहीं है एक अंग्रेजी का शब्द है chemistry तो C.H.E.M.I.S.T.R.Y. chemistry ठीक है तो यहां क्या है C.H.K. है तो चोपडा में C.H.O.P.A.R.A. चोपडा में तो कोपडा होना चाहिए अगर chemistry में chemistry हो सकता है तो चोपडा में कोपडा क्यों नहीं होना चाहिए और कोपडा का चोपडा हो रहा है तो chemistry का chemistry क्यों नहीं होना चाहिए कुछ हो जवाब नहीं कहीं सी का है कहीं सी चा हो जाता है कहीं सी सा हो जाता है कुछ अता ही पता नहीं है कहां सा कहां का कहां चा हमारी संस्कृत में तो नहीं होता कहीं में हिंदी में भी नहीं होता ये अदकच्रे अंग्रेजी पढ़े लिखे लोग क्या सिखाते है अपने बच्चों को, वो सिखाते हैं मैं किसी के घर में खुसता हूँ ये अक्सर मेरे साथ होता है बेटा, अंकल आई है जरा पोयम तो सुनाओ तो मैं कहता हूँ, भाया ये अंकल कौन है मैं चाचा हो सकता हूँ मामा हो सकता हूँ, ताउ हो सकता हूँ फूअ हो सकता हूँ, मौसा हो सकता हूँ कुछ भी हो सकता हूँ, यह अंकल काँ से हो गया मुझे तो समझ में नहीं आता अंकल है कौन चाचा, मामा, काका है, मौसा, फूझा हमरे यहां तो निश्चित शब्द है ना, और किसी के भी घर में गुसो मामा हो जाओ तो कितना अच्छा नहीं तो चाचा हो जाओ ये अंकल होने की जरूरत क्या है वो अपने बच्चों को कहते हैं अंकल आये है तो फिर वो सुधारते अच्छा वही चाचा कहल वाएंगे मामा कहल वो फिर वो कहते हैं पोईम सुनाओ कविता नहीं पोईम सुनाओ अब कविता और पोईम में जमीन आस्मान का अंतर है वो बताता हूं अंतर क्या वो बच्चा टेप रिकॉडर की तरह से चालू हो जाता है रेन रेन गो अवे कम अगेन अने दर डे लिट्ल वेवी वांट्स टू प्ले अब बच्चे को पूछता हूं तुमको मालूम है इसका अर्थ क्या है रेन रेन गो अवे कम अगेन अने दर डे कहता मालूम नहीं किसने सिखाई मम्मा ने सिखाई मम्मा को पूछा अर्थ मालूम है रेन रेन गो अवे नहीं मालूम किसने सिखाई उनके टीचर ने सिखाई टीचर को पूछो rain rain go away अर्थ मालूम नहीं है भेडिया धसान लगा रखा है रटा रहे हैं रटा रहे हैं फिर बच्चे को जब मैं समझाता हूँ देखो इसका अर्थ है बारिश बारिश तुम चली जाओ मत आओ बारिश को बुला लिया वापस क्योंकि सब बच्चे कह रहे हैं rain rain go away भाग जाओ बारिश तो तो इश्वर ने का चलो ठीक है बुला लो वापस तो बारिश तो होगी नहीं खेत में पानी तो आएगा नहीं तो अन्न तो पैदा होगा नहीं तो खाएंगे क्या rain rain go away खा के पेट भरेगा हम मूर्खों को ये पता नहीं है कि हिंदुस्तान में 14 करोड हेक्टेयर जमीन पर जहां खेती होती है उसमें से 5 करोड हेक्टेयर जमीन पर ही पानी की व्यवस्था है 9 करोड हेक्टेयर जमीन की खेती तो बारिश की ताकत पर होती है जिस देश की 60 प्रतिशत खेती बारिश पर होती हो वहां के बच्चे ये गाएं rain rain go away महा मूर्ख ताकी ये हद है फिर उन बच्चों को मैं कहता हूँ कि ये है पोईम जो आई है इंग्लेंड से क्योंकि इंग्लेंड में बारिश कभी भी होती है मौसम का भरोसा नहीं इंग्लेंड में कहते हैं तीन डबलू है जिनका कोई भरोसा नहीं वैदर कोई भरोसा नहीं वाइफ कोई भरोसा नहीं आज है कल नहीं है हाँ बिल्कुल भरोसा नहीं है वाइफ का वैदर का भरोसा नहीं और वर्क काम का भरोसा नहीं 20 साल आप किसी कमपनी में काम कर रहे हैं कल आपको पिंक सिलिप देंगे और कहेंगे जी चले जाओ हमारे हाँ ऐसा नहीं है हमारे यहां तो weather एकदम पक्का है भरोसा है बारिश का season है तब ही बारिश होगी ठंड में तो ठंड होगी गर्मी में गर्मी ही होगी यह भारत में नहीं हो सकता और wife तो इतनी पक्की है इस देश में कि एक जनम नहीं साथ साथ जनम तक का बंदन है तो हमको ये अंग्रेजियत में जाने की ज़रूरत नहीं है फिर आप बोलेंगे जी भारत के बच्चों को क्या सिखाना चाहिए कविता सिखाईए आपको एक मैं मराठी कविता बताता हूँ बहुत सुंदर कविता है ये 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 पाउसा तुला देतो पैसा पैसा जाला खोटा पाउसाला मोठा ये है भारतिय कविता बच्चे क्या कह रहे हैं बारिश बारिश तुम जल्दी आओ ये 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 मने जल्दी जल्दी आओ ये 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 पाउसा तुला देतो पैसा देने को तैया रहे बच्चा तुम आजाओ एक बार हम बारिश को बुलाने वाले देश के लोग हैं क्योंकि 60% उत्पादन बारिश की ताकत पर होता है तो यहां के जमीन से जो कविता फूटेगी वो येरे येरे पाउसा ही होगी इंग्लेंड की जमीन से जो कविता फूटेगी वो रेन रेन गुवे होगी हर सब्विता की कविताएं अलग होती है, हर संस्कृती के वाक्य अलग होते हैं, सूप्त अलग होते हैं, ये समझने की जरूरत है, अंग्रेजियत में येरे येरे पाउसा नहीं मिलेगा, तो भारतियता में आईए, इस अंग्रेजी का पिंड छोड़िये, आप दुनिया वर में बोलतें फिरतें अंग्रेजी अंतराश्वी भाषा बिलकुल नहीं है, 200 देश हैं, मात्र 14 देशों में अंग्रेजी चलती है, और उनी देशों में अंग्रेजी हैं, जो अंग्रेजों के गुलाम हैं, भारत, पाकिस्तान, बंगला देश, औस्ट्रेलिया, न्यूजिल बताता हूं, दुनिया की सबसे बड़ी संस्था United Nations में अंग्रेजी नहीं चलती, वहां French चलती है, अंग्रेजी में भाशांतर करते हैं, एक बार मैंने एक अधिकारी को पूछा, UN अधिकारी को कि आप अंग्रेजी में काम क्यों नहीं करते हैं, उन्होंने का वो कोई भाशा हैं, मैं पूछा, मतलब उन्होंने का सबसे रद्धी भाशा दुनिया की, जिसका अपना व्याकरण नहीं है, जिसकी अपने शब्द नहीं है, सब नकल करके घेर बटोर के इकठा किया है, तो फिर मैंने का आप French में काम क्यों करते हैं, तो उसने इतना सुन्दर जवाब द आया है, उसने का संस्कृत मैं से आया है, क्योंकि दुनिया में एक ही भाशा है संस्कृत, जिसके धातु रूप, जिसके शब्द रूप, और आप जानते कितनी विशेश भाशा है, कि आपकी क्रिया बदलती रहती है हर छण, आपके संग्या के हिसाप से, मैं जाता हूँ, वे जाते हैं, तुम जाते हो, तीनों में ही अलग, किसी भाशा में नहीं होता, इसलिए जब इतनी अच्छी भाशा अपने पास है संस्कृत, और अब सब वेग्यानिक कहने लगे हैं कि सबसे ज़्यादा वेग्यानिकता संस्कृत में है, शब्दों की संख्या संस्कृत मे तो क्यों अपनी संस्क्रत को क्यों ना अपनाएं, हिंदी को क्यों ना अपनाएं, मराटी, तेलगु, तमिल, कंणर, मलियालम को क्यों ना अपनाएं इस देश में, क्यों विदेशी भाशा का मोह करें, इस मोह को तो छोड़ना पड़ेगा, और इसको तो खतम करना ही पड़े है और जिस दिन अंग्रेजी विदा होगी उस दिन इस देश में एक नई करांती होगी आप जानते हैं क्या होगा इस देश के करोणों विद्यार्थी जो गणित में अच्छे हैं भौत एक शास्त्र में अच्छे हैं रसाइन शास्त्र में अच्छे हैं अर्थ शास्त्र में इतिहास में बच्छे हैं सब विष्यों में पारंगत हैं लेकिन अंग्रेजी में फैल होते हैं तो उनकी जिन्दगी रुख जाती है सिर्फ इसलिए कि अंग्रेजी में फैल हो गए मैं ये बात अपने आपसे कहना चाहता हूं और आपसे कि उनको अंग्रेजी में ही फेल होना चाहिए क्योंकि वो उनकी भाषा नहीं है विदेशी है कौन सा अंग्रेज है जो हिंदी में पास होके दिखा सकता है आप ले आए और कौन से अंग्रेज परिवार के लोग हैं जो मार मार के अपने बच्चों को हिंदी सिखाते हों ले आए हम मार मार के अपने बच्चों को अंग्रेजी क्यों सिखा रहे हैं और अंग्रेजी में फेल हो रहे हैं तो उस पे अफसोस क्या कर रहे हैं फेल तो उनको अंग्रेजी में होना चाहिए पास तो पूरा जिंदगी भर वो दर्द सहता रहता है अंग्रेजी का। मैंने देखा इस देश के बहुत विध्यारतियों को, जो अंग्रेजी में लिख नहीं सकते, पढ़ नहीं सकते, बोल नहीं सकते, वो लिखते पढ़ते बोलते हैं मात्र भाषा में, फिर उसका भाशांतर करते हैं विदेशी भाशा में उनकी जिंदगी का छे गुना जादा समय इसी भाशांतर में निकल जाता है फिर परिणाम क्या होता है दो-तीन साल में जो इंजिनिरिंग होना चाहिए वो साड़े-पांच साल में होता है छे साल में होता है, साथ साल में, देड़ दो साल में जो मेडिकल की पड़ाई होनी चाहिए, वो पांस साथ साल खिच जाती है, भाशा को बदल दीजिए, मात्र भाशा ले आईए, सारी इंजिनिरिंग और मेडिकल की पड़ाई देड़ दो साल में ही हो जाएगी, इतना मैंने सीखा मैं दो साल में वो सब सीख सकता हूँ, दस साल अपनी जिन्दगी के बचा सकता हूँ, दूसरे काम में लगा सकता हूँ. करोणों विद्यारती वंचित हैं इस देश में, वो सिर्फ अंग्रेजी के कारण, हमें इसको हटाना है, मात्र भाषा के आधार पर सिक्षण व्यवस्था को लाना है, इसके लिए भारत स्वाविमान अभियान है, और ऐसे कुल हम 60-65 काम करना चाहते हैं इस देश में, छोटे बड़े कुल मिलाकर, इस व्यवस्था को सुधार में के, इनी सब कामों के लिए भारत स्वाविमान बनाया है, एक और काम हम करना चाहते हैं, कि इस्ट इंडिया कंपनी आई थे लूटने के लिए, अब आज़ादी के 62 साल में 5000 विदेशी कंपनी आगई लूटने के लिए, पेपसी कोला, कोका कोला, कॉलगेट, पामुले, प्रॉक्टर औंगेंबल, रेकेट औंड कोलमेन, ये सब विदेशी कंपनी आज़ादी कंपनी आज़ादी के लिए इस्ट इंडिया कंपनी लूटती थे, इनको भी हम भगाना चाहते हैं, जैसे इस्ट इंडिया कंपनी को भगाया, वैसे ये पेपसी कोक को भी भगाना चाहते हैं, उसके लिए स्वदेशी आंदोलन इस देश में फिर पैदा करना चाहते हैं, एक बार स्वदेशी आंदोलन लोकमा ने तिलक ने शुरू किया था, मात्मा गांदी ने किया था, विनायक दामुदर सावर करने किया था अब वही स्वधिशी अंदूलन फिर करना चाहते हैं गांदी जी तिलक और सावर करने किया था इस्ट इंडिया कमपनी के खिलाफ हम वो करना चाहते हैं पेपसी कोका कोला जैसी पांच हजार कमपनियों के खिलाफ उसमें आपका हमें सक्रिय सहयोग चाहिए आप बोलेंगे क्या गांदी जी ने तिलक ने लेश को समझाया कि इस्ट इंडिया कमपनी का सामान मत खरीदो ये भाग जाएगी हम भी आपको यही समझाना चाहते हैं कि इन 5000 विदेशी कमपनीों का सामान मत खरीदो ये भी भाग जाएगी पैपसी कोला, कोका कोला, कॉल गेट हिंदुस्तान, लीवर, प्रॉक्टर और गेंबल, रैकिटेंड, कोलमें इन कमपनीों का सामान मत खरीदिये इनके इस्थान पर सिर्फ स्वदेशी सामन खरीदिये देशी सामन खरीदिये पैसा देश का बचेगा, अर्थवे वस्था में ताकत बढ़े मैंने एक दिन हिसाब निकाला कि सारे हिंदुस्तानी लोग पैपसी कोक पीते हैं एक बोतल बारे रुपई की मिलती है सत्तर पैसे में बनती है बारे की वो बेचते हैं एक बोतल पर दस रुपई उनको नेट प्रॉफिट होता है टेक्स देने के बाद साथ सो करोड बोतल उनकी साल में बिकती है 7000 करोल रुपए वो लूट ले जाते हैं इस तेश से Pepsi Coke का पानी पिला कर और वो पानी 12 रुपए का है 300 मिली लीटर 36 रुपए का हो गया 900 मिली लीटर 40 रुपए का 1 लीटर 1 लीटर पानी 40 रुपए का हम पी रहे 20 रुपए लीटर का दूद नहीं पी सकते और अपने को बहुत स्मार्ट समझते और जो Pepsi Coke का पानी पी रहे हैं उसको पीने में मजा नहीं आता नाक में जलन, गले में जलन, पेट में जलन आँखों से आंसु निकलते हैं फिर भी गटागट पीते रहते हैं कुछ लोग कहते हैं कि वो बेस्ट क्वालिटी है क्योंकि अमरीका से आया है उसकी क्वालिटी एक दिन पता की तो पता चला उसमें एसिड मिलाते हैं फॉस्फोरिक एसिड ये वही एसिड है जिससे संडा साफ करने वाला फिनाईल बनाते है हमारे घर में हार्पिक बनता है फिनाईल बनता है वो जिस एसिड से बनता है उसी से पेपसी कोग बनता है एक दिन मैंने मेरे घर में परिक्षण किया कि एसिड से अगर हम फिनाईल से और हार्पिक से संडा साफ कर सकते हैं तो पेपसी से भी होना चाहिए क्वालिटी दोनों की एक ही है मैंने करके देखा बहुत अच्छा साफ होता है बहुत अच्छा एक महीने मैंने मेरा टॉइलेट साफ नहीं किया एक बोतल पेपसी कोला लाके स्प्रे किया 20 मिनट के बाद पानी से धोया टॉइलेट पॉट जखा जख सफेद एक दम वाइट एंड वाइट उस दिन से मैंने एक विज्यापन शुरू किया ठंडा मतलब टॉइलेट क्लीनर अब ये पढ़े लिखे एडियेट क्लास के लोग इसी टॉइलेट क्लीनर को पीते अकेले नहीं पीते घर में आने वाले महमान को भी पिलाते एक तरफ कहते हैं अतिती देवता होता है देवताओं कोई संडास साफ करने का पानी पिलाए कुछ अतिती तो ऐसे घर में आते हैं घुसते ही कहते हैं ठंडा लाओ माने टॉयलेट क्रीनर पिलाओ हमको मत पीजिए अच्छा नहीं क्वालिटी बहुत खराब मैं आपको सची जानकारी देता हूँ मैं महाराश्टर के विधर्व एरिया में बहुत दिन रहा वहाँ कपास की फसल होती है कपास पे कीड़े बहुत लगते है कीड़ों को मारने के लिए किसान पेपसी कोक स्प्रे करते हैं और कीड़े मर जाते है क्योंकि पेपसी कोक में खतरनाग जहर है क्लोरोपाईरी फॉस एंडोसलफान मेलाथियान डाई क्रोमेड मोनो क्रोटो फॉस जिससे कीड़े मरते हैं फसल के वो पेपसी कोक है मत पीजे इसको तो क्या पीएं गन्ने का रस संत्रे का रस, मुसम्मी का रस दही की लसी, गाय का दूद, कुछ भी पीजे साथ अजार करोड का अगर गन्ने का रस पीने लगे तो करोडों किसानों को इतना पैसा मिलेगा कि वो गन्ना पैदा करने में ही करोड़ पती हो जाएं तो पैसा देश के किसान को दीजे ना कि अमेरिका की कमपनी ऐसे ये आप कॉल गेट क्लोज अफ मत खरी दिये ये विदेशी पेस्ट है नात साफ करने के लिए जो आप कॉल गेट क्लोज अफ इस्तेमाल करते हैं कितनी लूट है तीस रुपए का सो ग्राम है तीन सो रुपए किलो दो सो रुपए किलो बादाम है तीन सो रुपए किलो टूथ पेस्ट है देड़ सो रुपई के लोग घी आता है घाये का तीन सो रुपई के लोग पेस्ट है पढ़े लिखे लोग क्या करते हैं तीन सो रुपई के लोग का पेस्ट रगड़ते हैं और वाश वेशन में थूकते और देड़ सो रुपई के लोग घाये का घी रोटी पे लगा के खाते हैं, सस्ती चीज खाते हैं, महिंगी चीज थूकते हैं, कहते हैं हम बहुत स्मार्ट, मैं कहता हूँ और स्मार्ट बनो, कहते हैं क्या करें, मैं कहता हूँ ये तीन सो रोपई किलो का पेस थूकते क्यों हूँ, इसी को रोटी पे लगा लगा के खा ल defect नहीं है, expiry date नहीं गली-गली गाउं-गाउं मिलता है जो दातुन नहीं कर सकते हैं तो दंत-मंजन करिए हमारे पतेंजली योग-पीठ का दंत-मंजन ले लीजे दिव्वे दंत-मंजन उसको खरीदेंगे तो पैसा हमारे ट्रस्ट में आएगा और हमारे इस भारस वावमान के काम में लग जाएगा ये कॉल-गेट क्लोजब का पैसा तो अमेरिका जाएगा, बंद करिए उसको, दंत-मंजन घर में बना लीजे थोड़ा नमक, थोड़ा तेल बस और थोड़ी हल दी, तीनों मिला के दांत पे गिस लीजे, दंत-मंजन ये विदेशी फालतू में साबुन मत खरी दिये, लक्स, लाइफ, बॉय, लेरिल, रेक्स होना मुझे तो ये दुख होता है 40 रुपय का 100 ग्राम एक साबुन आता है इस देश में ढव 400 रुपय किलो और लोग नहाते हैं और पानी में बहाते हैं उसको 400 रुपय किलो 2500 रुपय किलो बादाम नहीं खा रहे हैं 400 रुपय किलो साबुन रगड़ रहे क्यों फालतू पैसा करच कर रहे हैं आप बोलेंगे नहाएं कैसे चने के आठे से नहाईए, बेसन से मुलतानी मिट्टी से नहाईए दूद से नहाईए हमारे देश में महाशिवरात्री आती है तो शंकर जी को दूद से नहलाते हैं कि नहीं तो भगवान नहा सकते हैं तो भक्त क्यों नहा सकते हैं दूद से लाइफ बॉय लगाओ, पुत्रियां फलो, सब कहते हैं दूदों नहाओ, पूतों फलो, दूद से नहाओ, मैंने हिसाब निकाला, हम सब दूद से नहाने लगें, तो विक्री दूद की बढ़ेगी, मुनाफ़ा किसानों को मिलेगा, पैसा देश का बचेगा, गाए बेल होगा, तो खेतों में भी वो डल पाएगा, तो यूरिया डियेपी भी बंद हो जाएगा, लाखों करोड का खर्चा बच जाएगा देश, दूद से नहाएगा, और दाड़ी भी दूद से बनाईए, शेव करते हैं ना, दूद से, थोड़ा दूद ले लिजे, लगाईए, रेजर चला, यह बहुत क्लीन शेप बनती है, मैं पंदरे साल से करता हूँ, चार फाइदे हैं, पहला फाइदा दूद लगाओ, चिकना हो जाता है चहरा, तो रेजर बहुत आसानी से चलता है, तो ब्लेड जादा दिन काम करता है, दूसरा फाइदा दूद लगाओ, तो दूद गंदगी निकाल देता, आपको मालूम है, दूद बेस्ट क्वालिटी क्लिंजिंग एजेंट है, बड़े-बड़े ब्यूटी पॉरलर्स में मिल्क क्लिंजिंग ही होता है, पांसो रुपई में करते हैं, मैं फोकट में बता रहा हूँ आपको, दूद लगाओ तो गंदगी निकलती है, चहरा साफ होता है, तो कील मुहा से नहीं होते, और दूद लगाओ चहरा साफ हो तो चहरा चमकता है, फोकट में स्मार्ट बनने का रास्ता बता रहा हूँ आपको, कल से शुरू कर दो, दूद से दाड़ी बनाओ, दूद से नहाओ, और फाइदा हो तो पडोसियों को बताओ, सारे देश में ये हमें फैशन बनाना है, जिन्दगी को थोड़ा बदलो, कपड़े पहनने हैं तो सूदी पहनो, खादी के पहनो, जूते चपल खरीदने हैं तो मोची से खरीदो, बाटा का मत खरीदना, बहुत लूट खोर कंपनी, बाटा क्या करता है, आगरे में जूता बनवाता है, आपको चल के दिखा देता हूँ, कहीं दूर से नहीं, आगरे से बनवाता है, सौ रुपए का जूता, और मोची से खरीद लो, मोचीयों को रोजगार मिल जाएगा, बाटा को पैसे क्यों दे रहे हैं, तो मैंने विदेशी माल बिल स्वदेशी खरीदो, स्वदेशी बनो, आप पूछो के पता कैसे चलेगा, एक पुस्तक हमने बनाई है, उसका नाम है जीवन दर्शन, परम पुझने स्वामी राम देव जी ने खुद लिखा है, उस पुस्तक में पीछे के चार पन्ने पे यही जानकारी है, क्या सामन स्वदेशी क्या विदेशी, वो ले लो आप, हमारे पतंजली चिकितसाले से मिल जाएगी, इनके हाथ में है, यह पुस्तक है, जरा खड़े हो के दिखा दो, यह पुस्तक मात्र 11 रुपई की है, आप इसको ले लो, पीछे इसमें चार पन्ने है, जब आप खोलोगे तो उसको समाल के रखो, बाजार जब भी आप जाओ, तो यह सूची देख कर जाओ, और स्वदेशी सामान ही ले के आओ, अपने जीवन में एक संकल्प ले लो, कि हम भारतिए हैं तो भारतिय वस्तुओं का ही उप्योग करेंगे, हम भारतिये हैं तो भारतिये भाशाओं का ही उपयोग करेंगे हम भारतिये हैं तो भारतिये भोजन का ही उपयोग करेंगे हम भारतिये हैं तो भारतिये ओशदियों का ही उपयोग करेंगे जो भी होगा, हम भारतिय, भाषा, भूशा, भोजन, भेशज, सब कुछ भारतिय होगा, तब जाकर हम शहीदों के सपनों को सच्चा कर पाएंगे, इसी के लिए उन्होंने कुर्बानी दी है, इसी स्वदेशी आंदुलन को करते करते लोकमा नितिलत चले गए, मात्मा गंद ही चले गए, सावर कर चले गए, वही आंदुलन अब हमें फिर जिन्दा करना है, इसके लिए ये भारत स्वाविमान है, तो आप सब इसमें हमारा सहयोग करेंगे, ऐसी में विनम रपेक्षा लेके आया, एक तो आप हमारे सदस्य बनिए भारत स्वाविमान के, हमको इस सम पार्सियों की बहुत जरूरत है, संख्या बढ़ाना है, सबसे बड़ा काप, पाँच करोड़ लोग हमें एकठे करने हैं, हमारी पार्टियों के पास 4 करोड़ लोग हैं, हम जिस दिन 5 करोड़ हो जाएंगे, हम जो कहेंगे, पार्टियां वही करेंगी इस देश में, लीजे उसको भरके दे दीजे साधरन लोग जो सदसे बनेंगे उनको 51 रुपए उसका दानराशी है और जो विशेश बनेंगे वो 1100 रुपए है ये दानराशी हमारे भारस वाविमान ट्रस्ट में जाएगी इसका एक पैसा भी किसी के व्यक्तिकत कारे के लिए खर्च नहीं तो देश को स्वदेशी बनाना है खुद को स्वावलंबी बनाना है देश को भी स्वावलंबी बनाना है और संपूर्ण स्वतंतरता और सुराज इस देश में लाना है जो अभी तक आया नहीं है इन्हीं उद्देश्यों की पूर्ती के लिए हम सब प्रयास करें एक साथ म क्षामियाब करेंगे क्योंकि जो अपनी मदद करते हैं इश्वर उनकी मदद जरूर करते हैं जो खुद ख़ड़े होते हैं इश्वर उनको जरूर मदद करते हैं खढ़ा करवाने में और मुझे ऐसा लग रहा है कיר आने वाला समय कुछ ईश्वर की योजना का हिस्सा है कि ऐसी शक्तियां इकठी हो रही है एक सन्यासी को क्या जरूरत थी ये सब करने की वो तो योग प्राणायाम में अपने लगे हुए थे उनको लगता है कि नहीं देश भी अच्छा होना चाहिए योग प्राणायाम से हम अच्छे हो जाए फिर देश को भी अच्छा बनाना है फिर उनके साथ दूसरे लोग जुलना शुरू हो गए अभी सब्तर से जादा संगठन है जिनोंने भारत स्वागिमान को पूरी तरह से अपना सहयोग देने का संकल प्यक्त किया है थोड़े दिन में वो सो हो जाएंगे डेड़ सो हो जाएंगे संख्या बढ़ती जाएगी आप भी इसमें आ जाएए तो आपकी आत्मा को भी थोड़ा संतोश होगा मेरा तो आप से विनम्रता पूर्वक एक ही कहना है कि आप हमारे साथ आजाएंगे हम ये काम थोड़ा जल्दी कर पाएंगे आप नहीं आएंगे तो भी काम तो हम करेंगे यही बस इतना है कि थोड़ा देर में होगा आप आएंगे जल्दी होगा नहीं आएंगे तो भी होगा देर में होगा आप आग जाएंगे तो गर्व से आप कह पाएंगे कि जब भारत स्वाइवमान का अभ्यान चला था तो हम भी इसमें शामिल थे जैसे हम आज गर्व से कहते हैं मेरे दादा जी 1942 की लड़ाई में जेल गए थे छाती चोड़ी करके बोलते हैं ऐसे ही आपके बच्चे बोलेंगे कि मेरे मामा माता पिता भी भारत स्वाइवमान की अभ्यान में शामिल थे और जो शामिल नहीं हुए तो आपके ही बच्चे आपको गालिया देंगे और आप जवाब नहीं दे पाएंगे कि तुम क्या कर रहे थे जब भारस्वाविमान चल रहा थे आपको तेह कर रहा है रास्ता बिल्कुल इसपष्ट है या तो आप साथ में आ जाए नहीं तो हमारे विरोधियों के साथ चले जाए हमें कोई गम नहीं है क्योंकि हमें मालूम है जीत हमारी होने वाली है सार्थकता हम लाने वाले हैं सफलता हमको मिलने वाले है ये बोलकर मैं आपका आभार व्यक्त करता हूँ धन्यवाद देता हूँ आपने बड़े ध्यान और शांती से सुना एक छोटी सी जानकरी देना चाहता हूँ कि सदस्य बनने के लिए फॉर्म यहां मौजूद है हमारी इस्थानी पतंजली समीती के पास ले लीजे भरपूर हैं कोई कमी नहीं है जीवन दर्शन पुस्तक भरपूर हैं वो ले लीजे कोई कमी नहीं है स्टॉल भी है तो वहां से भी मिल जाएंगे और यह स्वदेशी विदेशी का सूची पत्रक निकाल के घर में समाल के रखिए बाजार से सबी सामन स्वदेशी लेके आईए जो कुछ मैंने बोला है इस विशे पर अगर बार बार कुछ और सुनना हो मेरे विचारों को इन ही सूचनाओं को तो इसकी कुछ सीडी बनाई है MP3 फॉर्मेट में है आप इस तरह बाहर जाएंगे तो मेरा एक सहयोगी है उसके पास है आप एक दो दो चार सीडीयां ले लीजे उसकी हजारों कॉपियां करवा लीजे मेरा कोई कॉपी राइट किसी सीडी पर नहीं है सब को कॉपी करने का कमप्लीट राइट है क्योंकि मैं मानता हूँ ग्यान पर किसी का अधिकार नहीं है मैंने कहीं से ग्यान लिया आपको दिया आपने मुझसे लिया किसी और को दिया तो उसकी हजारों कौपी करकर के घरगर बटवा दीजे ये विचार जितनी तेजी से और जितनी जल्दी घरों में पहुँचेगा उतनी ही जल्दी भारत स्वाविमान का भियान और हमारा प्रयास सफल और सार्थक होगा ये कहकर आप सब काभार बहुत बहुत धन्यवाद